हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत कर, करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History का MHI 04 पढ़ने वाले हैं। दोस्तों MHI 04 आपके MA History का थर्ड बुक है और इससे पहले जो मैं वीडियोस बनाया हूँ उसमें हमने MHI 01, MHI 02 complete किया है और आज की इस वीडियो के अंदर में हम five years, last five years के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। आपके जो पाँच साल के पिछले पाँच साल में जो भी क्वेश्चंस आए हैं, क्वेश्चन पेपर बने हैं, उसको हम सॉल्व करेंगे। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है और साथ-साथ बहुत लंबी होने वाली है। आप सभी बच्चों से कुछ रिक्वेस्ट है। पहला रिक्वेस्ट ये है कि आप क्या कीजिए, अपना नोटबुक लेकर बैठिए, ठीक है। नोटबुक अगर आप लेकर बैठते हो दोस्तों तो जो भी मैं पॉइंट्स में आंसर बनाऊँ उसका आप फटाफट नोट डाउन कर सकोगे, लिख सकोगे। जो भी आपकी सपोर्टिंग मटेरियल है, जो भी आप लेकर बैठ सकते हो, आपके पास बुक है IGNOU से मिली हुई तो वो ले लो, या फिर कोई आप प्राइवेट पब्लिकेशंस की बुक यूज़ करते हो तो वो भी ले लो, जिससे आपको पढ़ने में आसानी हो, ठीक है। अपनी नोटबुक लेकर बैठे, रिक्वेस्ट है, और फटाफट और स्क्रीनशॉट भी लें, जिससे जहाँ पे जो चीज़ मैं लिखूँ तो फटाफट लिख सकूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सको, तो उसकी तैयारी करके पहले से ही बैठे। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये आपकी थर्ड वीडियो होने वाली है। इससे पहले मैंने दो बुक की वीडियो करवा चुका हूँ। कौन कौन सी करवाया मैंने, तो MHI 01 का और MHI 02 का। आज हम MHI 04 पढ़ने वाले हैं, ठीक है। दोनों पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया, उम्मीद है इस पे भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप दोगे, लाइक करोगे, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करोगे, ठीक है। और अगर आपका कोई दोस्त नहीं है एमए के अंदर में, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमारे चैनल पे ऑलमोस्ट 700 से ज़्यादा वीडियोज़ हैं, ठीक है। तो बहुत सारे वीडियोज़ हैं, क्या पता उनके काम की हों, तो आप उन्हें भी शेयर कर सकते हो, ठीक है। आगे हम बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चंस पेपर का इंट्रोडक्शन के बारे में कि भैया क्वेश्चन पेपर बनता कैसे है, किस तरह का क्वेश्चन पेपर आते हैं। तो ये आप देख पा रहे होगे आपके सनातन स्कोर का, ठीक है, एमए का क्वेश्चन पेपर है, जिसमें हम जून 2016 का क्वेश्चन पेपर स्टडी करने वाले हैं। अब यहाँ पे जून 2016 का क्या सीन है इसके बारे में हम बात करें तो IGNOU के अंदर में क्या होता है कि हर साल में दो सेशन होते हैं। हर साल के अंदर में IGNOU के अंदर में दो सेशन आते हैं। दो सेशन में मतलब एक सेशन हो जाता है जून सेशन और दूसरा हो जाता है दिसंबर सेशन। तो ये जून सेशन का पेपर है, ठीक है। और हम जो पाँच साल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने वाले हैं दोस्तों, उसके अंदर में इसी तरीके से हम हर साल में दो दो सेशन के करेंगे, ऑलमोस्ट आपका दस क्वेश्चन पेपर सॉल्व हो जाएगा। अब यहाँ पे एक दूसरा क्वेश्चन बनता है कि भैया एक क्वेश्चन पेपर में कितने क्वेश्चन आते हैं और हमें करने कितने होते हैं। तो एक क्वेश्चन पेपर के अंदर में टोटल दस क्वेश्चन आते हैं और हमें सॉल्व करने होते हैं ओनली फाइव, ठीक है। तो ऑलमोस्ट मान के चलो हम हंड्रेड क्वेश्चंस को देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन बनकर आते हैं और हर एक क्वेश्चन पेपर में से आठ से सात क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आपका बोल सकते हो कि सत्तर अस्सी क्वेश्चंस आपके रेडी हो जाएंगे ऑलमोस्ट आपका इधर। और इस वीडियो को अगर आप पूरा देखते हो, दो ढाई घंटे का वीडियो बनेगा, तो आपका नब्बे परसेंट syllabus यहाँ पे ही क्लियर हो जाएगा। आपको दोबारा बुक छूने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस रिवाइज कर लेना, बहुत होगा, नब्बे परसेंट syllabus यहाँ पे ही क्लियर हो जाएगा।
और दोस्तों यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ चीज़ें मैं बता दूँ आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस वीडियो की। तो यहाँ पे आप जैसे आप पढ़ रहे हो, जो भी बच्चे MA History का पढ़ रहे हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, तो यहाँ पे आपका एक फ़ायदा क्या होगा कि आपके पास एक लिस्ट बन जाएगा मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन का, कि कौन सा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या है, पैटर्न क्या है, इसका आपको आइडिया मिल जाएगा। तीसरा यहाँ पर हम बात करें तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं, ठीक है, कौन सा क्वेश्चन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसका आपको एक नॉलेज मिल जाएगा, यहाँ पे आपको आइडिया मिल जाएगा। और पांचवा को जो पॉइंट हमारे यहाँ पे हम देखें, चौथा पांचवा पॉइंट, तो जो भी हम आंसर सॉल्व करेंगे, क्वेश्चंस का सॉल्व करेंगे, उसको सभी को हम पॉइंट्स में देखने वाले हैं, ठीक है। हम उसको सभी को पॉइंट्स में हम लिखेंगे, तो पॉइंट्स में लिखेंगे तो नंबर अच्छे मिलने की उम्मीद रहती है, ठीक है। आगे हम क्वेश्चन पेपर को वापस से आते हैं। तो क्वेश्चन पेपर का टोटल जो नंबर है आपका, ठीक है, जो नंबर है आपका सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर आता है, ठीक है। आपको सौ नंबर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना होता है। साथ साथ यहाँ पे जो टाइमिंग देखोगे, टोटल टाइमिंग तीन घंटे की मिलती है, पाँच पर्सनों को सॉल्व करना होता है। और यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमेशा आपको क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते समय याद रखना है कि यहाँ पे वर्ड लिमिट दिया हुआ है, पाँच सौ शब्दों के अंदर में ही आपको अपना क्वेश्चन पेपर सॉल्व करना है, ठीक है। ये हमेशा आपको याद रखना है। जैसे मैंने बोला ना पॉइंट्स में आंसर, तो यही कारण है, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारे मन में होता है कि यार अगर हम पेज भर देंगे, अगर कोई क्वेश्चन आया वहाँ पे अगर पाँच पेज भर दिया, सात पेज भर दिया, आठ पेज भर दिया, दस पेज भर दिया, तो हमें नंबर बहुत अच्छे मिलेंगे। ऐसा नहीं होता, नंबर पेज भरने पे नहीं मिलता। आप कितने अच्छे से एक्सप्लेन किया है आपने, कितने अच्छे से आपने पॉइंट टू पॉइंट आंसर दिया है, ठीक है, और जो पूछा गया था एथेंटिक वो दिया है या नहीं दिया है आंसर में, वो देखा जाता है और उसके बेस पे ही नंबर मिलता है, ठीक है। ये मत ख्याल में रखना है कि पेज भरने पे आपको नंबर मिलेगा, ठीक है। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करते हैं। बहुत आपका अच्छा सा इंट्रोडक्शन आई होप सो मैंने दिया है, ठीक है, आपको समझ में आएगा और चीज़ें क्या है, मेन ज़रूरी चीज़ें क्या हमें इस वीडियो के लिए ज़रूरी है, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। हम आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करता हूँ आप सभी बच्चे लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे, जिससे आ, मुझे भी मोटिवेशन मिले, हमारी पूरी टीम को मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए और अच्छे से मेहनत कर सकें, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, पहला सबसे पहला क्वेश्चन हम देखते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन जो आया है, प्रारंभिक ऐतिहासिक काल में उत्तर भारत के पूर्व राज्य से राज्य की ओर संक्रमण, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे बुक के बारे में भी हम डिस्कस करें तो आपके बुक का नाम है भारत में राजनीतिक संरचनाएं। तो ये जो बुक है ये इजी पड़ती है आपके लिए। रीज़न क्या है कि इसमें ऑलमोस्ट जो चीज़ें हैं आपने पहले से ही पढ़ रखी है, ठीक है। पहले से कैसे पढ़ रखी है, आपने अगर बारहवीं में हिस्ट्री पढ़ी होगी तो ऑलमोस्ट 10-12% ऐसी चीज़ें जो बारहवीं से ही उठकर यहाँ पर आ गई हैं एकदम बिना चेंज किए, ठीक है। सेम क्वेश्चंस हैं तो आप वहाँ से वाला भी यहाँ पे आंसर लिख सकते हो, बहुत ईजी से लिख सकते हो और आसानी से हो सकता है, ठीक है। और अब बना बना के लिखने में इस वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर में आसानी रहता है इस इस बुक के अंदर में। तो पहला क्वेश्चन को हम समझते हैं। तो पहला कहता है प्रारंभिक ऐतिहासिक काल में उत्तर भारत से पूर्व राज्य की ओर संक्रमण की व्याख्या कीजिए। यहाँ पे सबसे पहले अगर क्वेश्चन को सही से ना समझा जाए तो बहुत दिक्कत हो जाता है। देखो आज के समय में हम दिल्ली में रहते हैं, मैं दिल्ली में रहता हूँ, ठीक है, मैं दिल्ली में रहता हूँ। आ कोई मान लो यूपी में रहता है, ठीक है, कोई हिमाचल प्रदेश में रहता है, कोई झारखंड में रहता है, हरियाणा में रहता है, मान लो ऐसे ऐसे करके सब अलग अलग जगह रहते हैं। तो ये सारे क्या हैं, राज्य हैं, ठीक है। तो क्या इसी तरीके से बना, इसी तरीके से पहला स्वरूप यही था इसका? बिल्कुल भी नहीं। पहले क्या था कि नॉर्मल खुले में रहते थे लोग, धीरे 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 वो समूह बनता गया, समूह से पूरा ग्राम बना, ठीक है। पहले एक आदमी एक जंगल में ऐसे ही रह रहा था, उसने देखा कि यार अकेले मैं बोर हो रहा हूँ, क्या करूँ, तो उसके बच्चे बच्चे हुए, फिर उसने एक दो बच्चों को और, मतलब एक दो आदमी को और ले आया, बोला तुम भी यहीं पे बगल में रहो यार, अकेले बोर हो जाता हूँ, तुम हम दोनों रहेंगे, बातचीत होती रहेगी, हेल्प भी कर लेंगे एक दूसरे की। अब वो दो हो गए, अब दोनों की शादी वादी का बच्चे वो बड़े हुए, शादी वादी करने का हुआ तो भाई इस वाले बंदे ने एक और को ले आया, फिर ये वो सोचा यार अब शादी वादी करना है, इसने भी एक और ले आया, तो चार हो गए। ऐसे करते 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 वो पूरा एक समूह बनता चला गया, ठीक है। समूह बना, समूह से ग्राम बना, ग्राम से फिर जाकर गांव की ओर बढ़ गया कि भैया अब गांव बन बन रहा है, ठीक है। तो इस तरह से गांव, गांव से फिर शहर और शहर से फिर राज्य, ठीक है। इस तरह से चलता गया प्रोसेस और फिर यहाँ पर हमारा यूपी, हरियाणा, राजस्थान ये उभर कर आ जाते हैं, ठीक है। समझ में आता है, इस तरह से राज्य बनते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि उत्तर भारत में पूर्व राज्य से, मतलब राज्य बनने से पहले राज्य की ओर संक्रमण किस प्रकार से हुआ, राज्य की ओर संक्रमण कैसे हुआ, ये बताना है। जैसे मैंने बताया ना कि भैया उसने बुला के ले आया उसको, फिर उसने बुलाया के ले आया उसको, फिर उसने बुला के ले आया उसको, फिर एक था, एक से समूह बन गया, समूह के बाद फिर उन्होंने और लोगों को बुलाया, फिर उससे गांव बन गया, गांव से फिर वो नगर की ओर गए, नगर से फिर राज्य बन गए। तो ये पूरा प्रक्रिया है, तो हमें उस प्रक्रिया के बारे में आज हमें पढ़ना है, ठीक है। क्वेश्चन सबसे पहले समझ में आ गया होगा आपको, तो हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैं बात करूँ, सबसे पहले रफ करते हैं जिससे आपके लिए जब वो स्पेस मिले और हम फटाफट समझ सकें, ठीक है। देखो यहाँ पे कहते हैं कि बौद्ध काल में सीमांकित राज्यों की उत्पत्ति हुई। सबसे पहला पॉइंट तो यहाँ पे आ जाता है कि भैया ये सीमांकित राज्य होते क्या हैं, तो सीमांकित जिनका सीमा निर्धारित हो, ठीक है। पहले क्या था, अगर मान लो आप दो जने हैं, हम मैं और आप रहते हैं, ठीक है, और मैं यहाँ पे पहले से रह रहा हूँ, तो मेरी पूरी ज़मीन जहाँ तक नज़र जा रही है ना, सारी मेरी ज़मीन हुई।
पर आपको मैं बुला के ले आया कि भैया आप भी यार वहाँ आके रहो, मैं अकेले रहता हूँ, बोर हो जाता हूँ। तो आप बोले चलो ठीक है मैं भी रहता हूँ। फिर उसके बाद क्या होगा कि मैंने बोला कि यार चलो ये ज़मीन आधा आधा कर लेते हैं, ठीक है, आधा आपका हो गया, आधा साइड मेरा हो गया, ऐसा करके हमने डील डन कर दी, ठीक है। उसके बाद कुछ लोग और आ गए, फिर उनको भी तो ज़मीन देना पड़ेगा ना, तो थोड़ा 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 करते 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 इस तरह से क्या हुआ, एक सीमा बनती चली गई। और वही जब गांव, समूह, गांव, ठीक है, नगर, शहर, राज्य की ओर जब बदलता है तो वही सीमा, ठीक है, सीमांकित राज्य का निर्माण करती है, ठीक है। तो बौद्ध बौद्ध काल के यहाँ पे चर्चा की जाती है कि बौद्ध काल के अंदर में सीमांकित राज्य है, ठीक है, बौद्ध काल के अंदर में सीमांकित राज्य की उत्पत्ति हुई, ठीक है। रीज़न क्या था, बौद्ध काल से हम रीज़न कैसे लेते हैं कि जो बौद्ध काल था, जब वो आया भारत के अंदर में प्रचार प्रसार हो रहा था अपने जोर शोर से, ठीक है, गौतम बुद्ध और उनके अनुयायियों द्वारा, तो उन्होंने बहुत सारे ग्रंथ लिखे, ठीक है, जो उनके धार्मिक ग्रंथ थे, सूत्र पिटक, ऐसा करके बहुत सारे अष्टकम, ऐसा करके बहुत सारे ग्रंथ लिखा उन्होंने। और उन सभी ग्रंथों के अंदर में कहीं ना कहीं वहाँ के राजा, वहाँ के किए गए कार्य, उसके बारे में थोड़ा बहुत वर्णन है, जिसके बेसिस पे, जिसके आधार पर स्रोत मानकर हम वहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। अब बौद्ध काल में क्या होता है कि भैया बौद्ध काल के अंदर में सीमांकित राज्य की उत्पत्ति होती है, राजतंत्र व्यवस्था की शुरुआत देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है, राजतंत्र व्यवस्था की शुरुआत देखने के लिए मिल जाती है। राजतंत्र व्यवस्था में क्या होता है, एक ही परिवार द्वारा चलाया जाना, संचालित करना। दूसरा यहाँ पे आता है कि गण संघ के कुछ लोगों द्वारा, गण संघ की भी यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। गण मतलब होता है लोग, ठीक है, गण गण मतलब होता है लोग, मैं आप हो गए गण, और संघ मतलब होता है समूह, ठीक है, गण संघ का भी शुरुआत होता हुआ दिखता है। यहाँ पे अगला पॉइंट आप देखोगे तो मौर्य साम्राज्य का भी यहाँ पर बात की जाती है। और मौर्य साम्राज्य की बात करोगे तो मौर्य साम्राज्य के अंदर में टोटल 16 महाजनपद हुआ करते थे, जिनकी हम चर्चा करते हैं। 16 महाजनपद किस प्रकार से होते थे तो आपको पता होगा, मैंने कई बार कई सारी वीडियोस इसके ऊपर में बनाई है। कौन कौन सी है मैं बता दूं आपको, तो काशी, कौशल, अंग, चेंदी, वत्से, कुरु, पंचाल, मत्स्य, सूरसेन, अस्मक, अवंती, गंधार, कंबोज, वंजी, मल्ले, मगध, ठीक है। इस तरह से टोटल 16 जो थे महाजनपद थे। अब महाजनपद होता क्या है, तो एक जन मतलब होता है लोग, जनपद को समझो आप, महाजनपद अपने आप समझ जाओगे। जन मतलब होता है लोग, पद मतलब होता है उनकी स्थिति, ठीक है, या फिर राज्य है, राज्य का स्टेटस, ठीक है, तो जनपद। तो ऐसे गांव, ऐसे समूह जो बहुत बड़े थे आकार में, बड़े बड़े विशाल थे, उनका एक स्टेटस था कि भैया इस नाम से जाना जाएगा, तो उसको महाजनपद के तौर पे कहा गया। जनपद भी कहा गया, जो छोटे छोटे तो उनको जनपद कहा गया, जो विशाल थे उनको महाजनपद कहा गया।
तो महाजनपद के कारण से फ़ायदा क्या होता था कि जैसे मान लो अब मौर्य साम्राज्य के अंदर में बहुत बड़ा राज्य है, ठीक है, बहुत बड़ा राज्य है, तो राज्य को नियंत्रित राजा कैसे करेगा, ठीक है, पूरा हैंडल नहीं कर सकता, हर जगह नहीं जा सकता, हर जगह टैक्स वसूली के लिए नहीं जा सकता, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया उसको कि कई सारे डिवाइड में बांट दिए, पार्ट्स में बांट दिए, सोलह टोटल महाजनपद को शुरुआत किया उसने, जिसके कारण से क्या हुआ, अब राजा का काम आसान हो गया। राजा को सैनिक चाहिए, राजा क्या करेगा, महाजनपद को जाके बोलेगा भैया मगध वाले तुझे ना आज मुझे सैनिक तेरा है, दस सैनिक तेरे पास से आने चाहिए, ठीक है। सूरसेन वाले के पास गया, हाँ भैया मुझे ये चाहिए, दे दियो, देख ले तेरा टैक्स नहीं आया दे दियो, ऐसा करके मतलब राजा अब वहाँ पे कह सकता है, ठीक है। राजा के प्रति ये उत्तरदायी होते हैं कि ये आंसर देंगे किसको, राजा को, ठीक है, ये हो गया। पर पहले अगर इसका निर्माण नहीं था तो राजा का जो कार्य था वो बहुत मुश्किल था, बहुत टफ था, ठीक है। तो ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो महाजनपदों की शुरुआत हमारे राज्य की शुरुआत का एक कारण ये भी बनता है। अब देखो यहाँ पे ना जो सीमांकित राज्य का उत्पत्ति हुआ का पहला ही पॉइंट मैंने बताया था ना, बौद्ध धर्म से सीमांकित, बौद्ध धर्म के टाइम पे, ठीक है, सीमांकित राज्य का उत्पत्ति। तो यहाँ पे रीज़न क्या था इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसके भी कुछ रीज़न होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे रीज़न इसका आ जाता है, पहला तो वर्ण व्यवस्था, ठीक है, वर्ण व्यवस्था। कभी भी एक नया घर बनाने की जरूरत क्यों पड़ता है, मान लो मैं भी चाहता हूँ कि मैं अपना एक नया घर बनाऊँ, अलग घर बनाऊँ, ठीक है, मेरा एक मतलब एम है कि मैं अपना अलग घर बनाऊं। रीज़न क्या है कि जब हमारी आइडियोलॉजिकली डिफरेंस आ जाते हैं चीज़ों के अंदर में, ठीक है, किसी से आप नहीं पट रहा या कुछ और चीज़ें हो गई, तो उसके बाद हम ये चीज़ें सोचते हैं। घर में बंटवारा क्यों होता है, तो रीज़न होता है आइडियोलॉजिकली डिफरेंस आने पे, ठीक है, अलग अलग रीज़न हो सकते हैं, ठीक है। तो जब वो बंटवारा होना शुरू होता है, ठीक है, तो वहाँ पे बंटवारा होते ही क्या होता है कि आप दूसरा ऑप्शन ढूँढने लगते हो, ठीक है, दूसरा घर, दूसरा जगह, दूसरा ज़मीन, या फिर उसी ज़मीन में से दो टुकड़े करने की सोचने लगते हो, ठीक है। तो वो वहाँ पे एक राज्य या फिर मान लो एक छोटे लेवल पे एक अलग समूह की शुरुआत कर देती है, ठीक है। आगे चल के आपका पूरा बट ही जाना, एकदम अलग तरीके से हो जाना है, तो उसका शुरुआत हो जाता है। तो यहाँ पे ये भी माना जाता है कि जो वर्ण व्यवस्था था उसने क्या किया, ये सीमांकित राज्य या राज्य की उत्पत्ति का एक कारण रोल प्ले किया। कैसे, तो अब वर्ण व्यवस्था के अंदर में टोटल चार वर्ण आते थे, ठीक है, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ब्राह्मण को सर का सबसे टॉप भाग देखा जाता था, क्षत्रिय को छाती या कंधा वाला जो हिस्सा होता था मजबूत वाला उसको दिया जाता था, और वैश्य को जांघ दिया गया, ठीक है, जिसपे वो बैठकर बिजनेस करते थे, व्यापार करते थे। और जो शूद्र थे वो उनको पैर वाला हिस्सा दिया गया, क्योंकि वो इन सभी तीनों वर्णों की सेवा करते थे, ठीक है, समझ में आता है। तो पहला रीजन ये माना गया कि वर्ण व्यवस्था। दूसरा रीजन हम यहाँ पे देख के चलते हैं, बंटवारा होना, आपसी बंटवारा, ठीक है, आपसी बंटवारा होना जो मैंने अभी रीजन बताया था, ठीक है। तीसरा रीजन यहाँ पे हुआ कि सबने किलेबंदी करने लगे, भैया कि मेरा ये है, मेरा वो है, इस तरह से किलेबंदी करने लगे, तो ये भी एक रीजन बनता है उत्तर भारत में पूर्व राज्य से पूर्व राज्य की उत्पत्ति का। तीसरा रीजन यहाँ पे आप देखोगे स्थायी सेना। अब लोगों को डर भय, जब यार किलेबंदी कर रहे हो आप, आपका इतना विकास कर रहे हो, तो लोगों को डर, डर भी था, तो उस डर को निपटने के लिए लोगों ने क्या किया, स्थायी सेना रखने की शुरुआत कर ली, ठीक है। अब सेना अगर रख रहा है कोई बंदा, मतलब बॉडीगार्ड, तो भाई बात अलग ही है, ठीक है। सीमा का विस्तार, अब मान लो मेरी ज़मीन भैया यहाँ से यहाँ तक है, अब मैं चाहता हूँ कि उसको बढ़ाकर यहाँ कर दूँ, बगल वाली ज़मीन भी इसी में ले लूँ, तो इस तरह से सीमा का विस्तार किया जाना, इस तरह से मन में आना विचार, ठीक है, ये राज्य की उत्पत्ति का कारण बनते हैं। धार्मिक विवादों का उदय, धार्मिक विवादों का उदय होने लगा था, भैया ये मेरा मंदिर है, ये उसका इसका चर्च है, ये उसका मस्जिद है, ये चीज़ें करने लगी, किया जाने लगा, मैं हिंदू हूँ, मैं मुसलमान हूँ, तो इस तरह से समूह बढ़ते चले गए, ठीक है। गांव पूरा हो गया कि भैया ये हिंदू का गांव है, मुसलमानों का गांव है, राजपूतों का गांव है, ठीक है। तो इस तरह से जो चीज़ें बढ़ता चला गया ना, तो यही जो है ये बॉर्डर, जैसे मैंने बोला ना ये राजपूतों का गाँव है, तो ये जो सर्कल है ना, यही सीमा बनती है और यही सीमांकित राज्य का उत्पत्ति करता है। पहले बंदा अकेले रह रहा था तो उसको क्या फर्क पड़ रहा था, राजपूत हूँ, ठीक है, चमार हूँ, मुसर हूँ, उससे कोई लेना देना नहीं था, ठीक है। पर जैसे क्या हुआ, वो दो लोगों के साथ आया, तो भैया चलो कोई नहीं यार, दो लोग ही तो हैं, क्या दिक्कत है, हम दोनों आपस में तो रह ही सकते हैं भाई, चाहे तू कोई सा भी जात हो, चाहे मैं कोई सा भी जात हूँ, कोई सा भी तू उसमें आता हो, चल ठीक है, चले कोई दिक्कत नहीं है। तीन हो गए, चार हो गए, पाँच हो गए, छः हो गए, दस हो गए। जैसे ही वो बीस होते हैं तो बीस होने के बाद क्या होता है भैया, वो सबसे पहले बोलते हैं कि इसमें से बीस में से तो जो छः हैं वो मेरी जाति के हैं, बाकी जो अट्ठारह बचते हैं वो अलग अलग जाति के हैं। अट्ठारह में से ही मान लो जो नौ लोग हैं वो एक ही जाति के, तो सबसे ज़्यादा पावर किनके पास है, इनके पास है। तो भैया वो नौ लोग वाले क्या बोलते हैं, भैया एक काम करो, बाकी जो तुम बच्चे हो ना, बाकी तुम अपना अपना देख लो, ये जो गांव है पूरा वो राजपूतों का हो गया, ये वाला जो गांव है पूरा पंडित ब्राह्मणों का हो गया। तो इस तरीके से जो और लाइन खींची गई ना, वही सीमांकित राज्य बनती है आगे चल के, ठीक है। उसी तरह से राज्य का उत्पत्ति होता है, ठीक है। I hope so आपको समझ में आया होगा, और मैंने बहुत अच्छा कोशिश किया आपको समझाने का। अगर कहीं पे कोई क्वेश्चन ना समझ में आए ना, तो आप एक काम और कर सकते हो, आप कमेंट करके पूछ सकते हो कि क्या है, ठीक है, आपको उससे समझ में आ जाएगा। और आप सभी बच्चों से एक रिक्वेस्ट ये भी रहने वाली है कि जैसे जिसको समझ में नहीं आ रहा है तो अपना बुक लेकर बैठे, ठीक है। बुक लेकर अगर बैठते हो आप तो फिर आपको आगे का थोड़ा सा हिंट मिलता चला जाएगा, जो भी मैं बोलूँगा आपको पॉइंट्स समझ में आएंगे। अब देखो इसमें क्या काफ़ी सारे पॉइंट्स मैंने बोला है, काफ़ी सारे पॉइंट्स मैंने बिना बोले समझाया है, तो जो पॉइंट्स बोला है वो तो आप उसको स्क्रीनशॉट पे ले लो, जो नहीं बोला है उसका पेन पेन से लेकर अगर बैठे हो तो आप उसको नोट डाउन भी कर पाओगे, और वो ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अगर नोट डाउन किए रहोगे तो फिर आपका आगे का जो आंसर है वो बनता चला जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका, पहले रफ कर लेते हैं क्योंकि रफ किया रहेगा तो फिर आपको लिखने में आसानी रहता है, जल्दी जल्दी हम लिख सकते हैं, कर सकते हैं। देखो अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारा, छठी शताब्दी से, छठी से छठी से आठवीं शताब्दी तक, मतलब छठी से आठवीं शताब्दी के दौरान प्रायद्वीपीय भारत, यहाँ पे प्रायद्वीपीय भारत का अर्थ क्या होता है इसके बारे में हमें मेन पता होगा तो हम क्वेश्चंस का आंसर इजीली कर सकते हैं। ठीक है, छठी से आठवीं शताब्दी के दौरान प्रायद्वीपीय भारत के राजनीतिक प्रक्रियाओं के स्वरूप की आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब देखो प्रायद्वीपीय भारत होता क्या है, टाइम पीरियड समझ में आ गया किस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं। प्रायद्वीपीय भारत मतलब क्या होता है कि आप भारत देखोगे तो भारत का जो निचला हिस्सा है, ठीक है, वो वी शेप में है। ठीक है, मेरा नाम भी विश्वजीत है, ठीक है, मीन्स विक्ट्री, तो विश्वजीत का मतलब ही होता है विश्व को जीतने वाला। ठीक है, तो मेरा नाम विश्वजीत है और यहाँ पे ही जो भारत का जो निचला हिस्सा है उसका भी जो शेप है वो वी शेप में ही है। ठीक है, तो जो दक्षिण का हिस्सा पड़ता है ना भारत का, दक्षिण वाले हिस्से को हम प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं। ठीक है, ये आप याद रखना। तो अब इस वाले के अंदर में कहता है कि राजनीतिक जो प्रक्रिया किस प्रकार था, था राजनीतिक प्रक्रिया का स्वरूप कैसा था दक्षिण भारत के अंदर में, इसका लेकर क्वेश्चन आता है। अब ऐसे ही अगर किसी को उठा के ये वाला क्वेश्चन दे दिया जाए, ठीक है, भले ही उसने पीएचडी कर रखा हो कि छठी से आठवीं शताब्दी के दौरान भारत के प्रायद्वीपीय भारत के आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, और उसको अगर प्रायद्वीपीय भारत का अर्थ याद ना हो, ठीक है, तो बहुत मुश्किल होगा कि उसको उस क्वेश्चन का वो आंसर भी दे पाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको यही पैटर्न समझना है कि क्या पैटर्न बनता है, किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे अगर प्रायद्वीपीय भारत की जगह दक्षिण भारत लिखता ना तो दो मिनट के लिए आप समझ में भी आ जाता, अच्छा ये चेर चोर पांड्यन वंश के बारे में बात कर रहा है, चालुक्यों के बारे में बात कर रहा है, पर यहाँ पे ऐसा नहीं होता है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आपको समझना रहेगा इस वीडियो के अंदर में, और जो वीडियो को लास्ट तक देखोगे तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज यू कांट गेट. ठीक है, अब देखो दक्षिण भारत के अंदर में तीन वंश आते हैं, कौन कौन से, तो कांचीपुरम, कांचीपुरम के पल्लव वंश, ठीक है, पल्लव वंश आते हैं कांचीपुरम के। दूसरा यहाँ पे आता है मैदूर के पांड्यन वंश, ठीक है, यहाँ पे आ जाता है पांड्यन वंश, ठीक है, मैदूर के पांड्यन वंश। तीसरा वंश आ जाता है चालुक्य। अब यहाँ पे क्या हो जाता है, एक साइड में इधर, एक साइड में इधर, एक साइड में इधर, ऐसे करके टोटल तीन वंश आते हैं इधर, पल्लव, पांड्यन, चालुक्य। तीनों अलग अलग जगह के होते हैं। कांचीपुरम के पल्लव होते हैं, मैंदूर के मैदूर के पांड्यन होते हैं और बादामी के चालुक्य होते हैं। क्वेश्चन भी आएगा आपका बनकर, बादामी के चालुक्य के बारे में बताओ। ठीक है, तो बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे ना पर की इसकी स्वरूप के बारे में पूछा है कि किस तरह का स्वरूप था, तो फटाफट मैं पॉइंट्स में आपको स्वरूप बताता चला जाता हूँ। आपसी राजनीतिक संघर्ष था, ठीक है, संघर्ष देखने के लिए मिला हमें आपसी राजनीतिक संघर्ष। यहाँ पे यहाँ पे पॉइंट्स लिखते जाइए। कृषि विस्तार हुआ, ठीक है, कृषि का क्या होता है, विस्तार होता है। यहाँ पे अगला पॉइंट आप देखोगे तो आ, मतलब विचारधारा, ठीक है, नई विचारधारा आई। यहाँ पे आपसी जो विचारधारा था वो भी बदली, नई नई विचारधारा यहाँ पे आने देखने के लिए मिली। ठीक है, नई सांस्कृतिक विचारधारा, ठीक है, सांस्कृतिक उदय हुआ।
सांस्कृतिक उदय हुआ। यहाँ पे राजनीतिक विकास हुआ, ठीक है, राजनीतिक विकास देखने के लिए मिलता है। साथ साथ में भूमि अनुदान का शुरुआत किया जाने लगा। भूमि अनुदान किसको दिया जाता था? जो ब्राह्मण हुआ करते थे ना, ब्राह्मण होते थे, ठीक है, जो छोटे कास्ट के लोग हुआ करते थे, खुशी के मौके पे, त्यौहार के मौके पे, तो भूमि अनुदान दिया जाता था, ठीक है, भूमि अनुदान, भूमि अनुदान की शुरुआत की जाने लगी। उसके बाद में यहाँ पे आप देखते क्या है, तो गैर धार्मिक कार्य के लिए भी भूमि अनुदान दिया जाने लगा। पहले क्या होता था, धार्मिक कार्य के लिए, अब गैर धार्मिक कार्य की भी शुरुआत की गई। आगे हम बात करें इसमें दोस्तों, तो सामंत कृषि व्यवस्था, सामंत कृषि व्यवस्था की शुरुआत हो गई थी और उसके साथ साथ में आपसी संबंधों पर जोर दिया जाने लगा, आपसी संबंधों पर जोर दिया जाने लगा। राजतंत्र का विकास हुआ, राजतंत्र का विकास हुआ। वंशानुगत अधिकार, मेरे बाद मेरे बच्चे का होगा, तो वंशानुगत अधिकार की शुरुआत की जाने लगी। साथ साथ में ज्येष्ठ पुत्र का उत्तराधिकारी, ज्येष्ठ जो सबसे बड़ा पुत्र होता है ना, ठीक है, तो वो उत्तराधिकारी बनेगा। सपोज करो मेरे पापा किंग है, ठीक है, मान के चलते हैं दो मिनट के लिए, काश ऐसा होता, ठीक है, तो अगर इन फ्यूचर अगर उनके बाद अगर कोई राजा बनेगा तो मैं बनूंगा, क्योंकि घर में सबसे बड़ा मैं हूँ अपने घर में, ठीक है। तो इस तरह से ज्येष्ठ पुत्र जो सबसे बड़ा होगा उसको, यहाँ पे एक ये भी होता था बंटवारे का कि अगर जो सबसे बड़ा पुत्र है तो उसको बंटवारे में अच्छा अच्छा सामान उसको मिलेगा। पहले माना जाता था कि यार बड़ा है तो बड़ा हक बनता है, ज़्यादा हक बनता है, तो ज़्यादा सामान भी मिलता था और बड़ा बड़ा भी मिलता था। पर आज के समय में क्या है, ये सारी लॉजिक बेकार है। अब क्या होता है कि भैया सब बराबर हैं, सबको बराबर मिलेगा। अगर तुम्हें फूटी थाली मिल रही है तो उसे भी फूटी थाली मिलेगी, ठीक है। तो ये होता है सीधे सीन, समझ में आता है। दूसरा क्वेश्चन हमारा कंप्लीटेड है। आप इसको एक्सप्लेन करोगे, दस से ज़्यादा पॉइंट्स हैं, आपको अच्छे नंबर मिल सकते हैं, ठीक है। अच्छे से अगर आप एक्सप्लेन करते हो तो आपसी संघर्ष को बता सकते हो कि किस तरह से जो तीन वंश हुआ करते थे उस किस तरह से आपसी संघर्ष करते थे। थोड़ा बहुत टाइम पीरियड डालना हो तो आपको अपनी थोड़ी सी बुक की हेल्प लेनी पड़ेगी, जिसके बाद आप उसको कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पे मेन मेरा मेन फोकस है पॉइंट्स को बनाना और आपका क्वेश्चन पेपर समझाना, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं।
पहले हम रफ कर लेते हैं इस एरिया को। तो दोस्तों आपको यहाँ पे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि क्या आपको समझ में नहीं आ रहा है और क्या चीज़ आपको समझ में आया और क्या चीज़ बहुत अच्छे से आपको समझ में आई, वो ज़रूर बताइएगा, ठीक है। एक रिस्पॉन्स रहता है। और पता है क्या होता है कि जब आपने कोई काम किया, सपोज करो आप कोई काम कर रहे हो और काम करने के बाद जब उसका अप्रिसिएशन मिलता है आपको कि हाँ यार इस बंदे ने काम बहुत अच्छा किया है, ठीक है, तब फिर मज़ा आता है करने में वाले को भी और करवाने वाले को भी कि यार क्या बात है, हमने काम इतना मेहनत से किया, कुछ लोग उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो अच्छा फील होता है। तो I want that appreciation, so आप you can comment below the comment box. अब देखो तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मुगल राज्य, मुगल राज्य से संबंधित विभिन्न परिप्रेक्ष्यों की विवेचना कीजिए। अब यहाँ पे मुगल राज्य की बात करते हैं दोस्तों, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर ये वाला क्वेश्चन बन जाता है। तो मुगल राज्यों से संबंधित विभिन्न परिप्रेक्ष्य क्या क्या हैं, इसके बारे में हम सीधा सीधा पॉइंट्स पे जाते हैं, जल्दी जल्दी फटाफट करते हैं क्योंकि time is going to be fast. तो पहला आ जाता है वंशानुगत थे वो सारे, ठीक है। वंशानुगत मतलब वंश के आधार पर भैया इसके बाद इसका बच्चा, इसके बाद इसका बच्चा बनेगा, ठीक है। वो अपने आप को एक खुदा के तौर पे मानते थे, भगवान को उपाधि देते थे, ठीक है। ये किसने बोला था? तैमूर ने बोला था, ठीक है। तैमूर यहाँ पे करीना कपूर का लड़के की बात नहीं कर रहा मैं, ओरिजिनल वाले तैमूर, तैमूर की बात कर रहा हूँ, ठीक है। राजा को सत्ता का उपभोग मनमाने ढंग से नहीं करना चाहिए, ठीक है, मतलब सत्ता का सदुपयोग करना चाहिए, ठीक है, सदुपयोग की बात की गई थी, ये भी तैमूर के टाइम पे बोला गया था, ठीक है। आगे हम बात करें तो कुलीन अधिकारियों का राय लेनी चाहिए थी, जो अधिकारी होते थे अधिकारियों से राय, अधिकारियों से राय की बात की गई थी। आगे हम यहाँ पे देखें दोस्तों तो अंतिम निर्णय राजा का निर्णय होता था। जो राजा का निर्णय होता था उसको लास्ट निर्णय के तौर पे देखा जाता था कि भैया राजा ने जो बोल दिया वही लास्ट निर्णय है, ठीक है। उसके बाद देखोगे तो सुधारक, हिमायती और सुधारक के नाम से तैमूर को जाना गया कि भैया ये क्या है, हिमायती और सुधारक है तैमूर, और सुधारक के तौर पर तैमूर की उपाधि दी गई जान अगर उनका फैलाया गया। तैमूर ने तो इतना तक कर दिया था कि अपने नाम से वो उन्होंने खतवा खुतबा पढ़ाना शुरू कर दिया था, ठीक है। मोहम्मडन्स में होता है ना कि खतवा पढ़ते हैं, तो वो अपने नाम से तैमूर के नाम से पढ़ा जाना शुरू कर करवा दिया गया था उसने, ठीक है। औरतों औरतों को शासक बनने की इजाज़त नहीं थी और शासक नहीं बन सकते थे तैमूर के अंदर में। ये यहाँ पे शुरुआत हो गई थी मुगल काल के अंदर में। देखो तो जितने भी ना मुगल जो उधर से आए, मंगोलिया राज्य से उधर से आए, तो सभी लोगों को मुगल के तौर पे ट्रीट किया गया। ये नहीं था कि अकबर बाबर ये सारे ही थे, जो भी आए वहाँ से ना सभी को मुगल ही माना गया। तो उसके कारण से यहाँ पे हम तैमूर की भी बात करते हैं, ठीक है। कहीं आप सोचो कि अकबर बाबर हुमायूं कहाँ गए भैया, वो क्यों नहीं आ रहे, तो ये रीज़न है। यहाँ पे औरतों को शासक बनने की इजाज़त नहीं थी। राजकुमार राजा बन सकते थे, जो राजकुमार हुआ करते थे वो राजा बन सकते थे, ठीक है। यहाँ पे 1507 में बाबर का शासक बना, ठीक है, बाबर शासन बना। बाबर जो था वो 1507 में आता है और यहाँ पे आने के बाद वो शासक बन जाता है 1507 सॉरी।
1507 में बाबर शासक बनता है। तो इस तरह से ये भी आठ दस पॉइंट्स हैं, आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो, इसके नंबर मिल सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सबसे पहले रफ करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा चौथा क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, औपनिवेशिक शासन में औपनिवेशिक शासन को बनाए रखने के लिए राज्य ने नियंत्रण तथा वैधता की कौन कौन से तरीके अपनाए। अब इस क्वेश्चन को समझो, जैसे कि आपको पता होगा कि आपने कई बार घर में सुना होगा कि हम अंग्रेजों के 200 सालों तक गुलाम रहे। ओ माय गॉड, 200 सालों तक गुलाम रहे, ऐसा आप बोल सकते हो, बट ये नॉर्मल था उस टाइम पे, ठीक है, क्योंकि चीज़ें बहुत अलग थी। तो हम 200 सालों तक अंग्रेज़ों के गुलाम रहे, अंग्रेज़ों के हम अंडर में रहे, तो उसको बनाए रखने के लिए कि भैया वो 200 साल तक ऐसे ही रहे, 200 साल 500 साल में कैसे बदल जाए, ठीक है, क्योंकि शुरुआत तो कभी-कभी एक साल से हुई होगी ना, 100 साल को 200 साल तक में कैसे बदला उन्होंने, ठीक है, उसको लेकर क्वेश्चन है कि कैसे बनाए रखा उसने। तो यहाँ पे क्या होता है कि सबसे पहले तो जो मुगल बादशाह थे, मुगल बादशाह के नाम पर सिक्के जारी करना, भैया लोगों को होता है ना मतलब मक्खन लगाना, ठीक है, तो इन्होंने अंग्रेजों ने बहुत ज़्यादा मक्खन लगाया। ऐसे नहीं था कि वो 200 सालों तक राज करके चले गए, उसको राज करने के लिए उन्होंने बहुत मक्खन लगाया। तो यहाँ पे क्या किया अंग्रेजों ने, भैया मुगलों के नाम पर ना सिक्के जारी किए हैं। वहाँ के जो राजा हुआ करते हैं, राजा को इम्प्रेस करने के लिए, देखो जी आपके नाम पे सिक्का जारी किया है, आपके फोटो लगी हुई है उस पर, ठीक है, तो राजा सब भी इम्प्रेस हो गए, भैया ये मेरे लिए तो कर ही रहा है। तो राजा ने बोला चलो ठीक है, तुम व्यापारी तो करने आए हो, करो करो करो। वो व्यापार करते करते ऐसा हुआ कि राजा को भिखारी बना दिया, खुद वहाँ पे राजा बन के बैठ गया। तो ये चीज़ें थी। तो मुगलों, मुगल बादशाह के नाम पे सिक्के जारी करना, जिसमें सिक्के कई तरह के होते थे, अगर सोना चांदी के तो उससे उनकी आर्थिक व्यवस्था का भी पता चलता था, ठीक है, सिक्के में सन लिखा होता था जिससे पता चलता था किस टाइम पीरियड में किया गया। साथ साथ में राजा के हस्ताक्षर हुआ करते थे या फिर राजा की चित्र हुआ करता था, ठीक है, उनके कुल देवी देवताओं की चित्र होते थे, जिससे एक मतलब सिंबॉलिक तैयार हो जाता था कि भैया ये जो सिक्के हैं वो आगरा में तैयार हुए हैं या फिर दिल्ली में तैयार हुए हैं या फिर किस राज्य के सिक्के हैं, ये हमें पता चल जाता था, ठीक है। अगला हम देखें तो फारसी जो भाषा थी उसको राजभाषा के तौर पे देखा जाने लगा, जिससे मुगल सब थे जो ज़्यादातर आते थे ना तो फारसी ही बोला करते थे, ठीक है, क्योंकि वो उस साइड से आए हुए थे, तो फारसी भाषा को राजभाषा के तौर पर अंग्रेजों ने यूज़ किया स्टार्टिंग में, ठीक है। बोला यार इनके साथ छेड़छाड़ नहीं करो, अभी बाद में करेंगे, इनका हम सब बदलेंगे, टेंशन मत लो, पर अभी हम इसी को रखेंगे। तो ये 1835 की बात है जब फारसी भाषा ही चल रही थी, उस समय तक फारसी भाषा ही राजभाषा के तौर पे थी, ठीक है। मुगलों को कानूनी ढांचा में परिवर्तन लाना खत्म नहीं किया उन्होंने, मुगलों ने कानून में परिवर्तन किया, कानून में बदलाव किया कि भैया ये वाला कानून गलत है, ये वाला कानून सही है, पर परिवर्तन नहीं किया, मतलब तो पूरी तरह से चेंज नहीं किया उन्होंने, पुनः परिवर्तन नहीं किया उसने, पूरी परिवर्तन नहीं किया, सॉरी पूरी तरह से परिवर्तन नहीं किया।
रीज़न क्या था, अब उनको ये डर था ना कि अगर मैं पूरी तरह से परिवर्तन करूंगा तो ये मुगल सब है मेरे खिलाफ खड़े हो जाएंगे। तो थोड़ा वो चेंजेस होता था। कैसे चेंजेस होता था, राजा के पास गए, राजा जी राजा जी आपका जो ये कानून है इसके अंदर में ये प्रॉब्लम है, आप इसको थोड़ा सा चेंज कर दो। राजा भी सोचा यार क्या बात कर रहा है, इतने टाइम से तो किसी राज्य ने आके बोला नहीं, बंदा आके बोल रहा है तो सच में प्रॉब्लम होगी। राजा ने चेंज कर दिया। ऐसे ही करते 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 अब राजा के अधिकार बन गया कि राजा उनसे जाकर कहता है कि अंग्रेजी अंग्रेजी हमारे आपके इस रूल में ना थोड़ा सा प्रॉब्लम है। अंग्रेज कहता चल निकल, मैंने बनाया, प्रॉब्लम हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो यहाँ पे ये चलता है। ठीक है, तो 1861 में काजी मुफ्ती और पंडितों को जो थे ब्रिटिश न्यायाधीशों के तौर पर नियुक्त किया जाने लगा। ठीक है, न्यायाधीशों के तौर पर नहीं कि उनको जज बना दिया, जज उनके ही हुआ करते थे, बस उनको न्यायाधीश प्रणाली के अंतर्गत लाया गया। ठीक है, जिससे उनकी जो मतलब क्या होता था पहले, जैसे आप देखोगे स्टार्टिंग में तो जो भी फैसला होता था, भैया किसी आदमी ने जुर्म किया है तो उसका फैसला कौन देगा, तो फैसला तो राजा देगा, पर किससे पूछ कर देगा, तो अपने पुरोहित पंडित से पूछता है कि पंडित जी बताओ इसका क्या फैसला है। पंडित जी अपने पत्रा में देखेंगे, फिर वो बताएंगे भैया इस वाले बंदे ने ऐसा किया है तो इसके हिसाब से ये दंड दे दो, ठीक है, इतने साम टाइम का दंड दे दो। पंडित जी को नहीं समझ में आया तो भी दंड दे दो, तो वो बोल दिया जो वो दंड मिल जाता था। तो अंग्रेजों ने इसको देखा, अंग्रेज कहते यार ये तो कतई बेवकूफ़ लोग हैं, ये तो हमारे जैसे वहाँ पे वहाँ वहाँ पे उनके संविधान था तो सोचते यार संविधान के अकॉर्डिंग मिलना चाहिए सब कुछ, ठीक है, एक रूल रेगुलेशन के हिसाब से चलना चाहिए। पर अंग्रेजों ने देखा ये तो कतई बेवकूफ़ लोग हैं, तो भाई ये इनका तो ऐसे ही चलेगा। तो अंग्रेजों ने बोला चलो कोई नहीं, जब तक हमें काम चलाना है, जब तक हम इन्हीं के लोगों से काम निकालेंगे, तो इन्हीं के जो मुफ्ती शहीद पंडित ये सब हुआ करते थे, ठीक है, उनको क्या किया, न्यायाधीश प्रक्रिया के अंदर में लाया गया। समझ में आता है। आप इसके बाद यहाँ पे बात करोगे तो अठारह सौ उनतीस में, ठीक है, अठारह सौ उनतीस के करीब में बैंटिंग द्वारा सती प्रथा का अंत हुआ। ठीक है, यहाँ पे सती प्रथा का अंत हुआ। उसके बाद सांस्कृतिक प्रतीक चिन्हों को अपनाया गया, जो भारत की सांस्कृतिक प्रतीक चिन्ह हुआ करते थे, ठीक है, उनको अपनाया गया। अठारह सौ सत्तावन में साम्राज्य का समर्थन मिला। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन में जो भी साम्राज्य हुआ करते थे उनका समर्थन मिला। रीजन क्या था, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ और वो असफल हो गया। ठीक है, असफल होने के कारण से क्या हुआ कि भैया जो साम्राज्य थे उनमें डर पैदा हो गया कि अब अंग्रेज हमसे बदला लेंगे, तो उन्होंने क्या किया, खुलकर समर्थन देना शुरू कर दिया। और उनके मन में आ गया कि इतने सारे लोगों का जो विद्रोह था वो सफल नहीं हो पाया, तो वो आज़ाद हो नहीं पाए, करवा नहीं पाए, तो हम क्या कर पा पाएंगे, तो वो अपना समर्थन देने लगे अंग्रेजों को। ठीक है, जमींदारों तथा तालुकदारों के सहायता और प्रोत्साहन किया जाने लगा। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन या फिर स्टार्टिंग में ही क्या हुआ कि जो तालुकदार हुआ करते थे, जो जमींदार हुआ करते थे, उनको अप्रिशिएट किया गया कि भैया आप लो, इस तरह से पैसे बांटो लोगों में के अंदर में, आप ये करो वो करो, आप मुझे इतना टैक्स दो, हम आपको ये छूट देंगे। तो इस तरीके से वो किया जाने लगा, उनको प्रोत्साहित किया जाने लगा। तो वहाँ से ये देखने के लिए मिल जाता है। आगे देखोगे तो कश्तकारी, भूमि हस्तांतरण, लगान, ब्याज कानून बनाना इनके ऊपर में शुरू किया गया। ठीक है, अलग अलग तरह से कानून बनाना शुरू, क्योंकि जो कानून थे वो पहले से बहुत ज़्यादा लचीले थे। ठीक है, तो उसको थोड़ा कठोर करना, उसको सही रूप से सुचारू रूप से ढालना, तो कानून बनाने की शुरुआत की जाने लगी।
ठीक है, शिक्षा का प्रचार प्रसार भाई ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था उनके लिए, क्योंकि वो अंग्रेजी बोलते थे, हम सब हिंदी बोलते थे, कुछ फारसी बोलते थे, तो उनके लिए क्या किया गया, शिक्षा का प्रचार प्रसार, अलग अलग कॉलेज खोले गए। ठीक है, तो ये अंग्रेजी भाषा को प्रोत्साहित किया जाने लगा। अब लोगों को उन्होंने क्या किया, भैया तुम तो मैं फारसी क्यों सीखूँ, तुम अंग्रेजी सीखो ना, तो उन्होंने अंग्रेजी सिखाना शुरू कर दिया। ठीक है, अठारह सौ इक्यानवे के अंदर आते आते क्या होता है कि लड़कियों का विवाह की आयु जो थी वो दस साल थी पहले। ठीक है, भारत के अंदर में दस साल थी कि कम से कम दस साल लीगल तौर पर दस साल थी, दस साल तक में शादी कर दिया जाता था, उसको बढ़ाकर उन्होंने बारह कर दिया। ठीक है, बारह करने के बाद भारत के अंदर में कई तरह के सामाजिक और आंदोलन, सामाजिक आंदोलन की शुरुआत हो जाती है। ठीक है, जिसमें कई सारे समूह एक्टिव हो जाते हैं जो भारत के जो सामाजिक जीवन है, ठीक है, उसे हस्तक्षेप ना करने का मतलब धमकी देते हैं अंग्रेजों को, भैया आप इसमें छेड़छाड़ ना करो, आग से खेल रहे हो जल जाओगे, ऐसा करके वो बोलकर आते हैं। ठीक है, क्योंकि ये लड़कियों का अधिकार मतलब दस दस लड़की मतलब ये भारत का सामाजिक प्रथा थी एक तरह से कि दस साल की एज में लड़कियों की शादी हो जानी चाहिए। अब उन्होंने बारह कर दी, सती प्रथा उन्होंने अंत कर दिया। ठीक है, लड़कियों की शिक्षा की बात करने लगे। ठीक है, ज्योतिबाई फूले ये सारे उसी टाइम के सारे थे। तो ये सारे रीज़न रहे, ठीक है, कि उनके औपनिवेशिक शासन के अंदर में कौन कौन से किस तरह से उन्होंने राज्य को नियंत्रित में रखा। अब जो लोग थे वो देख रहे थे, जो लड़कियां थी वो देख रही थी यार कि ये तो हमारे फ़ायदे के लिए बात कर रहा है, तो खुलकर समर्थन में आने लगे। ठीक है, जो राज्य थे उन्होंने देखा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में राजाओं सबका क्या हाल हुआ, तो वो खुलकर समर्थन में आने लगे। ठीक है, उन्होंने जो कानून बनाया उससे लगा जमींदारों को, साहूकारों के यार ये तो बहुत अच्छा कानून है, तो वो समर्थन में आने लगे। तो इस तरह से क्या था, वो इन तरीकों से अपनी जो सत्ता थी वो कायम रख रहे थे। ठीक है, समझ में आता है। अगला आपका क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों, यहाँ पे पांचवें क्वेश्चन की ओर हम बढ़े तो पांचवा क्वेश्चन आपका आ जाता है, विजयनगर राज्य के स्वरूप की व्याख्या कीजिए। ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, कई बार रिपीट होगा। ठीक है, तो इस वाले क्वेश्चन को भी आप सही से पढ़ते हैं, फटाफट पढ़ते हैं, मजा आएगा। चलिए पहले रफ कर लेते हैं। विजयनगर राज्य का स्वरूप, ये पांचवा क्वेश्चन है हमारा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बनेगा दोस्तों, फटाफट हम इसको करते हैं। तो यहाँ पे भूमि राजा का संपत्ति होता था, जो भूमि होता था, जमीन होता था, वो किसका माना जाता था, राजा का माना जाता था। आगे हम बात करें तो राजा द्वारा भूमि दान किया जाता था, यहाँ पे दान किया जाता था। आगे बात करें तो दान की भूमि जो प्राप्त करने वाले को नायक कहा जाता था, जिसको भूमि मिला है उसको हम नायक कहते थे। ठीक है, नायक राजा द्वारा प्राप्त भूमि पर नायक का अधिकार होता था। ठीक है, उसका स्वायत्तता होता था। ठीक है, उसका अधिकार होता था।
पूरी तरह से उसका अधिकार होता था, ठीक है। नायक के भूमि लेने के बदले में दो चीज़ें करता था। दो चीज़ें कौन कौन से? तो राजकोष में योगदान, भैया टैक्स भरो, राजकोष में योगदान। दूसरा क्या होता था कि भैया वो युद्ध में सैनिक तथा अलग अलग प्रकार से हेल्प करता था, मदद करता था युद्ध में, ठीक है। कब करता था? तो युद्ध में। समझ में आ रहा है? नायक, अगर आपको मैंने ज़मीन दिया तो आपसे कुछ एक्सपेक्ट तो करूंगा ना कि आप मेरी हेल्प करोगे, तो या फिर टैक्स भरो भैया, टैक्स तो भरना ही भरना है, कंपलसरी है या कुछ नहीं है। और दूसरी चीज़ क्या, कभी जरूरत पड़े तो अपने सैनिक भी मुझे दो, ठीक है। और उसके बदले में राजा क्या करता था, इनकी सुरक्षा की वादा करता था, भैया मैं आपको सुरक्षा दूंगा, ठीक है। नायकों की जिम्मेदारी दी जाती थी, नायकों को कुछ जिम्मेदारियां दी जाती थी, और वो जिम्मेदारियां पूरी ना होने पे क्या करता था राजा जो था, सुरक्षा ख़त्म कर दिया जाता था कि भैया अगर कोई दूसरा राजा आक्रमण कर दे तुम्हारे ऊपर तो तुम्हारी रक्षा मैं नहीं करूँगा, ठीक है। तुम्हारे पास सैनिक रखने का अधिकार है वो ले लूँगा वापस, ठीक है। तुम ऐसे ही गरीब बन जाओगे, भिखारी बन जाओगे, तुम्हारे ऊपर जुर्माना लगा दिया जाएगा। तो इस तरह से चीज़ें होती थी जिसके बाद वो नायक जो होते थे उनकी मदद करते थे, ठीक है। विजयनगर राज्य के अंदर में एक सैन्य सामंतवाद का शुरुआत हो चुका था, सैन्य सामंतवाद, जिसके अंदर में जो ये नायक हुआ करते थे, अलग अलग जो अधिकारी हुआ करते थे, ये क्या करते थे, सैनिक रखने का इनको इजाज़त मिला, जिसके बाद ये सैनिक रखा करते थे। तो ठीक है, सैन्यवाद की शुरुआत हो जाती है। उसके बाद देखोगे तो सिक्के और मुद्रा का चलन यहाँ पे स्टार्ट हो गया था, सिक्के और मुद्रा का चलन यहाँ पे स्टार्ट हुआ, ठीक है। कृषि और वाणिज्य प्रमुख आय का स्रोत बना, ठीक है। कृषि क्या बना, प्रमुख आय का स्रोत बना विजयनगर के अंदर में। यहाँ पे आप बात करोगे तो इस एक दरवाजे से ही, विजयनगर का जो एक दरवाज़ा था उसी से टैक्स सीमा शुल्क वसूला जाता था। एक दरवाजे से मतलब ये नहीं कि एक ही दरवाज़ा था, अब एक राज्य के अंदर में आठ दस दरवाजे हैं, तो यहाँ पे एक दरवाजे का सीमा शुल्क बता रहा हूँ, तो बारह सौ बारह हज़ार करीब स्वर्ण मुद्राएं उन्होंने टैक्स के रूप में वसूला था एक साल के अंदर में, ठीक है, बारह हज़ार स्वर्ण मुद्राएं। तो यहाँ पे इस हिसाब से भी उन्होंने देखा कि यह इतने सारा टैक्स आता है, उनका सीमा बद सीमा शुल्क के तौर पर उन्होंने टैक्स वसूलना शुरू किया था। न्यायिक दंड की प्रक्रिया का उन्होंने शुरुआत किया कि भैया जो भी गलत करेगा, गलत करने वाले को हम क्या करेंगे, दंड देंगे। न्यायिक दंड की शुरुआत उन्होंने करी, ठीक है। तो ये हमारा छठ पांचवा क्वेश्चन क्लियर हो जाता है। अब हम छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन है, छोटा क्वेश्चन है, चोल प्रशासनिक व्यवस्था का वर्णन कीजिए। सारे क्वेश्चन आपके इलेवेंथ क्लास के हैं तो ज़्यादा दिक्कत आपको समझने में नहीं होनी चाहिए। तो अब चोल प्रशासनिक व्यवस्था क्या थी इसके बारे में बात करें तो नौवीं से तेरहवीं शताब्दी के अंदर में चोल वंश का पूरा राज रहा, ठीक है, नौवीं से तेरहवीं शताब्दी के बीच में, ठीक है। संस्थापक के तौर पे विजयवान को माना जाता है कि विजय जो विजयवाहन थे, ठीक है, वो संस्थापक के तौर के माने गए। अठारह सौ आठ, आठ सौ सत्तर के करीब में उन्होंने स्थापना करी थी, ठीक है, समझ में आता है। 870 850 के करीब में उन्होंने इसकी स्थापना करी थी, ठीक है दोस्तों। इनके प्रशासनिक व्यवस्था की अगर आप देखो तो प्रशासनिक व्यवस्था के अंदर में आता है केंद्रीय प्रशासन। केंद्रीय प्रशासन मतलब क्या, राजा के अंडर में और उसके पूरा मंत्रिमंडल बना होगा, उसके तहत वो वर्क करेंगे, ठीक है। तो केंद्रीय प्रशासन व्यवस्था था इनका। आगे हम बात करें तो मंत्री तथा अन्य अधिकारियों की नियुक्ति की जाना, ठीक है, मंत्री वंत्री अन्य अधिकारी, ठीक है, आधिकारिक वर्ग पूरा तरह से वो वर्क करता था, उसकी बात करते हैं वो। आगे बात करें तो साम्राज्य का विभाजन, साम्राज्य के विभाजन का रीज़न क्या था, जैसे मौर्य के टाइम पे महाजनपद बनाया गया जिससे राजा द्वारा उस सभी चीज़ों को पूरी तरह से कंट्रोल में लिया जा सके। तो यहाँ पर भी ये देखने के लिए मिलता है दोस्तों कि वो क्या करते हैं, साम्राज्य का विभाजन करते हैं जिससे राजा द्वारा सही तरीके से सुचारू रूप से उसको संचालन कर सके, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आगे हम बात करें तो स्थानीय शासन, जो वहाँ पे स्थानीय लोकल जो लोग होते थे उनको भी राज शासन में लाया गया, ठीक है। जैसे महाजनपदों को वहाँ पे क्या होता था, वहाँ के लोगों द्वारा ही उठाकर उन्हें नियुक्त कर दिया जाता था महाजनपद के तौर पर, तो शासन में आ जाते थे, जिसके बाद वो अपनी सेना रख सकते थे, राजा को टैक्स पे कर सकते थे। विजयनगर वाले मैंने बताया नायक व्यवस्था की शुरुआत कि भैया एक बंदे को पकड़ा मैंने, पकड़ने के बाद मैंने बोला कि भैया राजा सारा ज़मीन तो राजा की ही है, तो उसमें से इतना बड़ा ज़मीन तेरा हो गया, अब तो उस पर खेती कर या खेती करवा, कोई दिक्कत देना देना नहीं है, और तू अपना सेना रख सकता है अपनी सुरक्षा के लिए, ठीक है, बस मुझे टैक्स भरियो और जब ज़रूरत पड़े तो टैक्स वो सेना दे दियो, ठीक है। तो इस तरह से स्थानीय शासन की शुरुआत कर दी थी उसने, और उसने टोटल अपने राज्य को तीस वार्ड में विभाजन किया था, तीस अलग अलग पार्ट्स में विभाजित किया था और तीस लोगों को नियुक्त किया उसने, ठीक है। ग्राम सभाओं के कार्य, ठीक है, अलग अलग ग्राम सभाएं हुआ करती थी उनके अंदर में, ठीक है, ग्राम सभा, गाँव की शुरुआत, राजस्व व्यवस्था की शुरुआत उन्होंने करी थी, ठीक है, राजस्व व्यवस्था की शुरुआत हुई। प्रजा हितकारी कार्य, प्रजा के लिए हितकारी कार्यों की उन्होंने शुरुआत करी। सैनिक व्यवस्था की उन्होंने शुरुआत करी। सैन्य व्यवस्था, सैन्य व्यवस्था में क्या था, वो पूर्ण संपूर्ण सेना जो उनकी थी, संपूर्ण सेना ऑलमोस्ट 1.5 लाख के करीब में थी, ठीक है। उसके बाद में हम बात करें तो साठ हज़ार पैदल, ओ, साठ हज़ार हाथी घोड़े वाले सैनिक थे, ठीक है, हाथी घोड़े वाले सैनिक थे साठ हज़ार। उसके बाद हम बात करें तो उनके अंगरक्षक भी हुआ करते थे, ठीक है, अंगरक्षक, उसके बाद धनुर्धारी भी हुआ करते थे। तो इस तरह से उनके पूरा सेना रहता था जिसमें पैदल सैनिक, हाथी घोड़े वाले, ऊँट वाले, घोड़े वाले, ठीक है, अंगरक्षक हो गए, धनुर्धारी हो गए। तो इस तरह से पूरा उनका सेना वर्क करता था। तो ये पूरा उनका पैटर्न रहता है चोल प्रशासनिक व्यवस्था का, ठीक है। अब आगे हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
पहले इसको रफ कर लेते हैं दोस्तों, आपने अगर फटाफट लिख लिया हो तो। दोस्तों देखो नॉर्मली आप क्या क्या करोगे ना, जब मैं लिख रहा होता हूँ तो आप अपना ध्यान से समझो, समझने के बाद आप एक स्क्रीनशॉट ले लिया करो, या फिर आप अगर कोई पॉइंट है तो रफली अपने ना नोटबुक में लिखते चले जाया करो, जिससे आपका पॉइंट्स बनता चला जाए। अगर आप वो पॉइंट्स बना लेते हो ना, तो अगर उस तरह का क्वेश्चन कभी दोबारा Exam में आता है तो आप उसको ईजिली पढ़ सकते हो, या बुक से ही पढ़ रहे हो, अपना बुक का ही क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हो तो भी आप अपना ईजिली कर सकते हो, क्योंकि वो आसानी हो जाता है, एक मतलब हिंट रहता है कि हाँ ईजिली हम यहाँ पे वर्क कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे आता है दिल्ली सल्तनत को लेकर कि दिल्ली सल्तनत के अधीन केंद्रीय प्रशासन पर टिप्पणी। ठीक है, दिल्ली सल्तनत, भाई ओ माय गॉड, दिल्ली सल्तनत के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। मैं दिल्ली का ही हूँ, ठीक है, तो मज़ा आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सातवां क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत केंद्रीय प्रशासन पर टिप्पणी। ठीक है, क्या टिप्पणी हो सकती है भैया, इसके बारे में बात करें तो दिल गुलाम वंश के द्वारा, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा एक तरह से हम बोलते हैं कि दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हुई। इससे पहले भी राजा थे, बट जो गुलाम वंश था कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 के अंदर में दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो जाती है। ठीक है, 1206 में यहाँ पे कहा जाता है कि मुख्य संचालन जो था गुलामों द्वारा किया जाता था। यहाँ पे गुलामों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा, गुलाम वंश का, इसलिए हम कहते हैं गुलामों का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहा। रीज़न क्या था कि गुलामों को भरोसेमंद तौर पे मानते थे। ठीक है, तुर्की से जो भी लोग आए थे ना, जो वो थे मंगोलियाई, सारे गुलामों को बहुत ज़्यादा भरोसेमंद मानते थे। रीज़न क्या था कि वो सोचते थे कि यार ये धोखा देगा नहीं मुझे, बाकी जो मेरे रिश्तेदार हैं वो सब हैं वो सारे धोखा दे सकते हैं, पर गुलाम क्या करेगा धोखा देकर, वो तो मेरे अंदर में ही रहेगा, मैंने खरीद रखा उसको, तो धोखा थोड़ी ना देगा मुझे। अगर मान लो मेरा फ़ोन है या मेरा कोई कुत्ता है, ठीक है, मैंने उसको खरीद के लाया हूँ, तो मेरे प्रति वफादार रहेगा ना, दूसरे के प्रति थोड़ा ना वफादार रहेगा। तो ये चीज़ वो सोच के चलते थे। ठीक है, प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति की जाने लगी, जो गुलाम हुआ करते थे उनको प्रशासनिक पदों पर भी नियुक्त किया जाने लगा। उसके बाद में यहाँ पे देखोगे तो सुल्तान को गद्दी प्राप्त करने के लिए गुलामों की मदद ली जाने लगी। सुल्तानों ने क्या किया, गद्दी प्राप्त करने के लिए, राजा बनने के लिए सुल्तान गुलामों की मदद ली। ठीक है, खानदान सदस्य के केंद्रीय प्रशासन में नियुक्ति की गई, जो घर के लोग हुआ करते थे उनका भी केंद्रीय प्रशासन में नियुक्ति की गई। सभी शक्तियां सुल्तान में नहीं थी, जितनी भी पावर्स होती थी वो सारी किसके पास होती थी, सुल्तान के पास होती थी। अलग अलग विभागों की बहाली की गई, ठीक है, अलग अलग केंद्रीय प्रशासन विभागों की बहाली की गई। ठीक है, सुल्तान का आदेश सबसे महत्वपूर्ण आदेश होता था, सबसे लास्ट जो डिसीजन होता था किसका होता था, सुल्तान का माना जाता था। वजीर सुल्तान के बाद मुख्य पद हुआ करता था। ठीक है, वजीर। राजस्व वसूली के ऊपर में जोर दिया जाने लगा।
टैक्स वसूली, राज्य के संपूर्ण आय का क्रय का लेखा जोखा राजा के अंडर में रहता था, वो देख लेख जोख का देखा लेन देन का हिसाब रखता था, ठीक है, वो हमेशा नजर रखता था उसके ऊपर में कि कितना पैसा आया भैया, कितना पैसा गया। तो इस तरीके से ये दिल्ली सल्तनत की केंद्रीय प्रशासन की ऊपर में टिप्पणी की किस तरह से उनका पूरा चलता था वो मैंने बताया आपको, ठीक है। फटाफट हम आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों हमारा नोवा क्वेश्चन की हम बढ़ते हैं, आठवां क्वेश्चन को छोड़ के हम नोवा क्वेश्चन करते हैं। तो नोवा क्वेश्चन के अंदर में हम बात करते हैं मौर्य साम्राज्य, मौर्य प्रशासन व्यवस्था के बारे में, ठीक है, कि मौर्य साम्राज्य का जो प्रशासन व्यवस्था था वो किस प्रकार का था। तो मौर्य साम्राज्य की अगर प्रशासन व्यवस्था की हम बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, और ये दो एक दो बार रिपीट होने वाला है आपका। तो मौर्य साम्राज्य की प्रशासन व्यवस्था केंद्रीय स्वरूप में था। केंद्रीय स्वरूप मतलब क्या हो जाता है कि सब कुछ एक राजा, मतलब मेन राजा, राजा के नीचे तीन लोग, ठीक है, तीन चार पाँच दस लोग, फिर उनके नीचे हर सब के नीचे में तीन चार दस लोग, ठीक है, फिर उनके नीचे में इस तरह से मतलब एक लीड करने वाला पूरा प्रॉपर जो हमारा आज के समय में केंद्रीय व्यवस्था है, जैसे दिल्ली ओ मतलब भारत सरकार हो गया, अलग अलग सरकारें हो गई, वो केंद्रीय व्यवस्था पे जोर करती है, ठीक है। तो वो उस तरीके से होना मौर्य साम्राज्य को मतलब सफल साम्राज्य के तौर पे दिखाता है, ठीक है। उसका प्रशासन व्यवस्था का सबसे बड़ा कारण बनता है केंद्रीय स्वरूप, ठीक है, समझ में आता है केंद्रीकृत स्वरूप। चाणक्य के अनुसार सात अवयव के बारे में बात किया गया, ठीक है, सात तरह के जो मेन था आवश्यक थे, क्या था वो? राजा, आमत्य, ठीक है, जनपद, दुर्ग, कोष, बल, मित्र, ठीक है। चाणक्य ने चार सात चीज़ों के बारे में बात किया कि भैया अगर ये सात चीज़ें आपके पास हैं तो आप अच्छे से अपने राज कर सकते हो। क्या क्या चीज़ें? तो कहता है राजा का होना बहुत ज़रूरी है, राज करने के लिए किसका होना ज़रूरी है? राजा का होना ज़रूरी है, ठीक है। अगर राजा है आपके पास, ठीक है, तो आप राज करोगे। दूसरा बोलता है कि आमत्य, जो मंत्री मंत्री होते हैं भैया उनका होना जरूरी है, आपके सलाहकार होना जरूरी है, आमत्य होना जरूरी है। जनपद मतलब क्या होता है कि भैया आप राजा तो बन गए, आपके पास सलाह देने के लिए लोग भी आ गए, पर राज किस पे करोगे? तो उसके लिए किसकी जरूरी है? जनपद की जरूरी है। जन मतलब लोग, पद मतलब गाँव वाँव स्थिति, ठीक है। उसके बाद बोलते हैं वो कि दुर्ग, भैया अब रहने के लिए किले की भी तो जरूरत है, आपको क्या बनाना पड़ेगा? दुर्ग बनाना पड़ेगा, किला बनाना पड़ेगा, ठीक है। दुर्ग के बाद बोलते हैं भैया कोष, उसको चलाने के लिए पैसा की तो जरूरत है, आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा? टैक्स लेना पड़ेगा, कोष का निर्माण करना पड़ेगा। अब कोष को बनाए रखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा भैया? बल, बल का उपयोग करना पड़ेगा। बल को बनाए रखने के लिए आपको बल, सब कुछ आ गया, अब आपको भैया अपने दिल की बात कहनी हो किसी से क्या कहोगे, तो एक अच्छे मित्र की जरूरत पड़ेगी आपको जो आपके जरूरत के समय में काम आए। तो मित्र व्यवस्था की शुरुआत, मतलब इन्होंने सात चीज़ों पे जोर दिया जो आवश्यक थे एक राजा के लिए उस टाइम पे।
सेना जो था उनका संगठित सेना था। संगठित सेना के अंदर में पैदल, हाथी, घुड़सवार, धनुर्धारी, ये सारा पूरा एकदम प्रॉपर मेंटेन थे। और सेना को, सेना की देखभाल के लिए अलग अलग अधिकारियों की नियुक्ति की जाने लगी, जिससे क्या होता था, सेना का रखरखाव आसान हो गया था। ठीक है, अब मान लो कि सेना को किसी चीज़ की ज़रूरत है तो वो डायरेक्ट उस बंदे को बोलेगा, वो बंदा ला के दे देगा। अगर वो सेना को कुछ भी ज़रूरत है वो डायरेक्ट राजा को जाके बोलेगा, राजा फिर थोड़ा ना खुद लेने के लिए जाएगा, लेकर आएगा। तो राजा ने क्या किया, सभी चीज़ों के लिए अलग अलग अधिकारियों की नियुक्ति करी। ठीक है, टैक्स वसूली के लिए अलग कर दी, उसके लिए अलग कर दी, जिससे वो सारी चीज़ें आसान होती हुई चली गई। ठीक है, सर्वोच्च जो स्थान था राजा का होता था, सर्वोच्च स्थान जो केंद्र स्थान पे था वो राजा को माना जाता था, उसका डिसीजन ही आखिरी डिसीजन के तौर पे देखा जाता था। गुप्तचर प्रणाली व्यवस्था की शुरुआत की गई। गुप्तचर प्रणाली व्यवस्था के अंदर में क्या होता था कि भैया ये गुप्तचर है, एक जगह से दूसरी जगह जाएगा, खबर लेकर आएगा, जासूसी करेगा। ठीक है, तो इसके अलग से ही एक मंत्रालय बनाया गया, जैसे हमारे भारत में ना C B I, N I, N I A, ठीक है, तो ये सारे क्या हैं, गुप्तचर मंत्रालय हैं। ठीक है, तो उसी तरह से गुप्तचर संगठित किया गया। ठीक है, और गुप्तचर प्रणाली व्यवस्था की शुरुआत की गई। न्याय व्यवस्था की शुरुआत हुई। भैया न्याय व्यवस्था, न्याय व्यवस्था का अलग अलग पैमाने तय किए गए कि इस आधार पर ये पैमाना बनता है। प्रांतीय प्रशासन की शुरुआत हो गई। ठीक है, अलग अलग जो प्रांत बनाए गए उनकी प्रशासन व्यवस्था की शुरुआत हो गई। आपको पता होगा सोलह महाजनपद जो मैंने अभी स्टार्टिंग में ही बताया था इस वीडियो के। ठीक है, तो सोलह महाजनपदों की शुरुआत हो गई प्रांतीय व्यवस्था के अंदर में। जनपद व्यवस्था जो मैंने अभी बताया, जनपद महाजनपद, जो छोटे राज्य हुआ करते थे उनको जनपद के नाम से जाना गया, जो बड़े हुआ करते थे उनको महाजनपद के नाम से जाना गया। लोगों की जो भाषा थी वो पाली भाषा थी। ठीक है, लोगों की भाषा जो थी पाली भाषा थी। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन ऑफ द वीडियो बनता है दोस्तों, आई होप सो आप सभी बच्चे रिप्लाई करोगे, अगर जो भी बच्चा वीडियो देख रहा है वो रिप्लाई करेगा इस क्वेश्चन का, आई होप सो। क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, क्वेश्चन ऑफ द वीडियो ये बनता है, इसी क्वेश्चन में का चंद्रगुप्त मौर्य साम्राज्य का जो क्वेश्चन है इसका ही, चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की शिक्षा किससे ली थी? ठीक है, अपने मरने से पहले, मृत्यु से पहले चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन धर्म की शिक्षा किससे ली थी? आपको पता होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया था, अपने मृत्यु के समय में, मृत्यु के समय में जब मृत्यु होने वाला था तब उन्होंने जैन धर्म को अपनाने का फैसला किया था और जैन धर्म उन्होंने अपना लिया था। पर जबकि उनके जो आगे बच्चे हुए, जो अशोक आए, बाकी सब आए, उन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये बताना है कि जैन धर्म की शिक्षा उन्होंने किस गुरु से ली थी, उनके गुरु का नाम क्या था। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पेपर की ओर दोस्तों। तो ये हमारा 2016 का जून का क्वेश्चन पेपर कंप्लीट हो गया। अब हम दिसंबर का अगला क्वेश्चन पेपर करते हैं सॉल्व। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि दोस्तों सेम क्वेश्चन पेपर है, बस क्वेश्चंस अलग हो गए हैं आपके। ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन पेपर हमारा क्या आ जाता है, दिसंबर का क्वेश्चन पेपर आ गया दोस्तों, दिसंबर 2016 का हंड्रेड नंबर का सेम क्वेश्चन पेपर है। तीन घंटे के अंदर में लिखना है, 500 शब्दों के अंदर में उत्तर देना है, टोटल 10 क्वेश्चन है, उसको हम फटाफट आप देखते हैं और सीखते हैं, फटाफट करते हैं।
देखो पहला आ जाता है सातवाहन राज्य का स्वरूप। भैया सातवाहन राज्य का स्वरूप कैसा था इसके बारे में हम बात करते हैं, फटाफट करते हैं। तो यहाँ पे पहला पॉइंट आ जाता है भैया प्रशासनिक सहायक आमत्य, ठीक है, आमत्य को प्रशासनिक सहायक के तौर पे नियुक्त किया जाना, ठीक है। मैं फटाफट बोलता हूँ, आप फटाफट कीजिए, ठीक है। सेनापति और दंडनायक की नियुक्ति, सेनापति और दंडनायक की नियुक्ति किया जाने लगा। महासेनापति की शुरुआत हुई, ठीक है। महासेनापति क्या होता था, सारे सेना का जो हेड होता था उसको हम महासेनापति कहते थे। प्रांतीय प्रशासन की व्यवस्था की शुरुआत हुई। प्रांतीय प्रशासन व्यवस्था जो राज्यों के अंदर में बढ़ते जाने लगे ना, उसकी प्रशासन की शुरुआत शुरुआत हो गई थी, ठीक है। नगर में गृहपति व्यापारी थे, जो गृह व्यापारी हुआ करते थे उनको गृहपति के तौर पे देखा जाता था, ठीक है, गृहपति। राज्य का ढांचा जो था वो केंद्रीकृत नहीं था, ठीक है। राजा का राज्य का ढांचा केंद्रीकृत नहीं था। जैसे मैंने बताया ना मुगल वालों उसमें मौर्य साम्राज्य के अंदर में केंद्रीकृत था, यहाँ पे केंद्रीकृत ढांचा नहीं था, ठीक है। उच्च पदाधिकारी राजा के नियंत्रण में थे, जो बड़े बड़े अधिकारी हुआ करते थे तो राजा के कंट्रोल में रहते थे, ठीक है। राजा उन्हें नियुक्त कर सकता था, राजा उन्हें हटा सकता था। राज्य के तमाम शक्तियाँ तौर पर शक्तियों के तौर पर राजधानी संकेंद्रित थी। सारी जो शक्तियाँ होती थी राज्य की वो किसके पास होती थी, तो कैपिटल राजधानी के पास हुआ करती थी, राजधानी के अंदर में ही निहित होती थी। जैसे अभी की दिल्ली के हमारे भारत के अंदर में क्या होता है, किसी को कोई प्रॉब्लम है, किसी को कुछ बात करनी है तो सबसे पहले क्या बोलता है, धमकी देता है कि ये बात दिल्ली तक जाएगी, ठीक है। कोई भी नेता को अगर आप कुछ हो गया ना तो बोलेगा मैं इस बात को सुप्रीम कोर्ट तक ले जाऊँगा, इस बात को मैं दिल्ली तक पहुँचाऊँगा। कोई भी नेता है तो बोलेगा आपको क्या करना है, भैया मुझे कुछ नहीं करना, मुझे दिल्ली में बैठना है, दिल्ली तक जाना है। दिल्ली तक जाने का मतलब क्या, संसद भवन, विधानसभा, जो भी चीज़ें हैं ना दिल्ली के अंदर में ही आता है। अगर किसी को ऊंचे लेवल पे, बड़े लेवल पे केस करना है किसी के खिलाफ, ठीक है, और सुनवाई कहीं नहीं हो रही है, तो भैया वो आ जाएगा दिल्ली में कि भैया हम सुप्रीम कोर्ट में लड़ेंगे, हमारा हर जगह से असफल हो गए, अब यहीं पे मुझे आसरा है, ऐसा करके वो बोलेगा और दिल्ली से वो फाइल कर सकता है अपना केस। तो इस कारण से एक राज्य के अंदर में ही सारी कुछ निहित होती थी, तो ये देखा गया, ठीक है। जो उनका शक्तिशाली राजतंत्र व्यवस्था की शुरुआत की जाने लगी उनके द्वारा, ठीक है, शक्तिशाली राजतंत्र व्यवस्था की। भूमि जो राज्य की जो भूमि होती थी सातवाहनों के नियंत्रण में होती थी। राज्य की भूमि जो थी पूरी वो सातवाहनों के नियंत्रण में होती थी दोस्तों। खनिज उत्पादन पर एकाधिकार होता था, राजा के द्वारा एक अधिकार किया जाता था कि भैया जो भी चीज़ें उत्पादन होगा वो सारा किसका होगा, राजा का होगा, ठीक है। नमक उत्पादन पर भी एकाधिकार था, नमक भी कोई सभी लोग नहीं उपजा सकते थे। मुद्रा व्यवस्था की शुरुआत की गई, मुद्रा की शुरुआत की गई, ठीक है, अलग अलग मुद्रा छापे गए।
ब्याज दर की बहुत अधिक, ब्याज दर को बहुत अधिक बढ़ाया गया, ठीक है, ब्याज दर जो होता था वो बहुत ज़्यादा अधिक हो गया था। मूल्य तथा माप का भुगतान किया जाना, अलग अलग तरह से एक पैमाना तय किया गया कि भैया इस पैमाने के थ्रू आप मूल्य तथा मान का आप भुगतान कर सकते हो, ठीक है। माप का, मूल्य माप का मतलब क्या, आपने एक किलो लिया तो एक किलो है क्या, किस तरीके का माप है, वो उसकी शुरुआत यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है दोस्तों, ठीक है। पहला क्वेश्चन समझ में आता है। अब हम दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फटाफट पहले इसको रफ करते हैं दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा जाता है यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन, प्रारंभिक मध्यकालीन राजनीतिक व्यवस्था के अध्ययन संबंधित विभिन्न परिप्रेक्ष्य की विवेचना कीजिए, ठीक है। यहाँ पे जो दूसरा क्वेश्चन है, तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन के अंदर में आ जाता है कि प्रारंभिक मध्यकालीन राजनीतिक व्यवस्था, जो स्टार्टिंग के अंदर मिडाइवल टाइम के अंदर में जो राजनीतिक व्यवस्था था वो कैसा था उसके बारे में बात करता है। तो यहाँ पे आ जाता है कि मध्यकालीन युग को जो था एक अंधकार युग के तौर पे देखा गया, ठीक है। जो मध्यकालीन युग था दोस्तों वो क्या माना गया, अंधकार युग, अंधकार युग के तौर पे माना गया। रीजन क्या था कि एक स्टेनेबिलिटी नहीं मिली वहाँ पे, कोई भी राजा सही से आ नहीं पाया और वो जो भी आए राजा वो आए गए आए गए वाला सीन चलता रहा, जिसके कारण से कहा जाता है कि एक स्टेनेबिलिटी नहीं मिली, अंधकार युग माना गया। राजनीतिक विखंडता था टोटल सभी के अंदर में वहाँ पे राजनीतिक विखंडता, ठीक है। सांस्कृतिक पतन हुआ यहाँ पे, सांस्कृतिक पतन हुआ। यह काल उत्तेजित उपेक्षित काल माना गया, उपेक्षित काल कि भैया ये काल सही नहीं है, उपेक्षित काल माना गया। राजनीतिक एकता में अनुपस्थिति थी, राजनीतिक एकता नहीं थी लोगों के अंदर में। साम्राज्यिक जो सामाजिक शासकों की विखंडन हुआ, जो शासक हुआ थे, राजा हुआ थे, उनका विखंडन होता चला गया, ठीक है। राजवंशीय परिवर्तन, बहुत ज़्यादा राजवंशीय परिवर्तन आए, कई सारे राजा आए, ठीक है। साम्राज्य में परिवर्तन हुआ, साम्राज्य की सीमाओं में परिवर्तन हुआ, नकारात्मक परिवर्तन का काल माना गया, ठीक है। तो ये सारे यहाँ पे पॉइंट्स बनते हैं, आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। समझ में आता है। ये छोटा सा ही क्वेश्चन था और इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, कुछ खास है नहीं कि इसके अंदर में बताया जाए ज़्यादा, तो ये आप इस तरह से लिखोगे तो भी आपको नंबर मिल जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम, तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे हम करते हैं इस वाले वीडियो का। तो अठारहवीं शताब्दी के अठारहवीं शताब्दी विवाद का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अठारहवीं शताब्दी के अंदर में जो विवाद हुआ, ठीक है, उसके विवादों का आलोचनात्मक परीक्षण। अगर इस तरह से क्वेश्चन किसी को दे दिया जाए ना तो बंदा पहली बात सोचेगा कौन सी विवाद के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, अगर आप बुक नहीं पढ़ रखे हो ना, अगर ये क्वेश्चन आ जाए ना तो मैं गारंटी से कह रहा हूँ आप में से अगर दस बच्चे वीडियो देख रहे हैं ना तो दस में से ना सात बच्चे ऐसे होंगे जो बोलेंगे यार ये क्वेश्चन का मतलब क्या है, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में विवाद, अगर मौर्य साम्राज्य, सातवाहन साम्राज्य, अगर कोई दूसरा साम्राज्य का नाम होता, अंग्रेजों द्वारा विवाद, किसके द्वारा विवाद, कौन से विवाद की बात कर रहा है। ठीक है, ये होता कोई विवाद का नाम दिया होता तो समझ में आता, पर ऐसे क्या लिखे हैं इसके अंदर में, ये बनता है क्वेश्चन, बट इनके आंसर है, प्रॉपर आंसर है। ठीक है, इसको हम देखते हैं फटाफट। यहाँ पे जो इसके आंसर बनेंगे दोस्तों, हिस्ट्री ऑफ बंगाल बुक है उसके अकॉर्डिंग बनेंगे। ठीक है, फॉल ऑफ मुगल एम्पायर, जो मुगल एम्पायर का गिरना, मुगल एम्पायर का पतन होना, उसके अकॉर्डिंग बनेंगे। यहाँ पे अठारहवीं शताब्दी को अंधकार युग के तौर पे देखा गया, जो मैंने पहले ही बताया। ठीक है, अंध युग, अंधकार युग के तौर पे देखा गया। मुगलों का यहाँ पे पतन, जो मुगल जो थे, मुगल लोग थे, उनका पतन, मुगलों का पतन हो गया। ठीक है, पतन का शुरुआत हो गया। उत्तराधिकारी राज्य के अंदर में नए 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 उत्तराधिकारियों का उदय हुए, नए नए राजा आए। ठीक है, नए नए राजा उत्तराधिकारी आते गए। ठीक है, मुगलों के पतन के बाद स्वतंत्र जमींदार हो गए, जो जमींदार हुआ करते थे, जो उनके अंडर में थे, वो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लगे। ठीक है, the the agrarian system of the Mughal India. ठीक है, इस बुक के अकॉर्डिंग हम बात करें तो कृषि व्यवस्था में संकट आया, कृषि व्यवस्था के अंदर में बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिली। ठीक है, सामाजिक व्यवस्था का पतन होता चला गया, सामाजिक व्यवस्था का पतन होता चला गया, और नए नए जो उत्तराधिकारी आए वो बहुत आ, मतलब निर्भर थे, दूसरों के ऊपर में निर्भर वाले अधिकारी आए थे, उतने ज़्यादा पावरफुल थे नहीं, खुद के डिसीजन लेने वाले अधिकारी थे नहीं। तो इस तरह से धीरे धीरे करते हुए पूरा तरह से पतन होता चला गया। ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला क्वेश्चन भी इस तरह से आपका यहाँ पे डन होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा आता है उत्तर भारत, चौथा क्वेश्चन, उत्तर औपनिवेशिक कालीन भारतीय की राज्य, भारतीय राज्य की प्रमुख विशेषताओं का विवेचना कीजिए। ठीक है, उसकी प्रमुख विवेचना के विवेचना क्या है, ठीक है, विशेषता विशेषता क्या है, इसके बारे में हम बात करें तो पहले हम रफ कर लेते हैं क्योंकि ये बड़ा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि उत्तर औपनिवेशिक कालीन, ठीक है, जो उत्तर भारत के अंदर में औपनिवेशिक व्यवस्था था उसके अंदर में भारतीय राज्य की प्रमुख विशेषता क्या थी, राज्य के अंदर में क्या क्या विशेषता थी उसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पे पहला आ जाता है। अगर हम पहला बात करें देखें तो भारत को उत्तर औपनिवेशिक राज व्यवस्था के तौर पे देखा गया। ठीक है, राज व्यवस्था, उत्तर औपनिवेशिक राज व्यवस्था के तौर पे। दूसरा पॉइंट है यहाँ पे आ जाता है आपका जनतांत्रिक व्यवस्था था। ठीक है, लोगों के तौर में पूरा जनतांत्रिक राज व्यवस्था था। ठीक है, तीसरा यहाँ पे देखा जाता है कांग्रेस की भूमिका महत्वपूर्ण थी, यहाँ पे कांग्रेस की शुरुआत हो गई थी। ठीक है, कांग्रेस की शुरुआत हो गई थी। विश्वजीत सामाजिक संरचना, सॉरी मैं अपने नाम को ही बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे तीसरा क्या आता है, सामाजिक संरचना का उदय हुआ, ठीक है, अलग अलग तरह का। विखंडित सामाजिक संरचना, विखंडित मतलब अलग अलग टुकड़ों में बटा हुआ सामाजिक संरचना का उदय यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। अनगिनत राजवाड़ों का केंद्रीय सत्ता लागू हुआ, ठीक है, बहुत सारे राजवाड़ा राजवाड़े आ गए, ठीक है, इनका इनका भी मतलब केंद्रीय सत्ता में शामिल किया गया। नौकरशाही की भागीदारी, नौकरशाही नए नए लोगों को नौकरी पर रखा गया, नौकरशाही व्यवस्था स्थापित की गई, जो राजा को रिपोर्ट करते थे, ठीक है, जो भी हेड होता था उसको रिपोर्ट वो करते थे, नौकरशाही व्यवस्था की शुरुआत। स्वदेशी पूंजीपति वर्ग का उदय हुआ, ठीक है, जो मतलब जो भारत के ही रहने वाले जो लोग थे उनका उदय होता चला गया, जो पूंजीपति अमीरों के तौर पर, ठीक है। पूंजीवादी विकास हुआ, ठीक है, लोगों के पास संपत्ति आई, इसलिए लोगों ने उसका विकास किया, ये चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। आधारभूत संरचना का शुरुआत होता है, आधारभूत संस्थापक संरचनाएं की शुरुआत होती है, जो मेन चीज़ें चाहिए, बेसिक चीज़ें चाहिए, उसकी शुरुआत हो जाती है। उच्च वर्गों के उच्च वर्गों का नौकरशाही प्रबंध हुआ, ठीक है, उच्च वर्गों के अंदर में नौकरशाही प्रबंध, जो नौकरशाही लोग हुआ करते थे, जो बड़े अधिकारी बने, वो ज़्यादातर देखा गया उच्च वर्ग से, जो ऊंचे कास्ट थे उनसे बनते हुए चले गए, उच्च कास्ट व्यवस्था यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। नई राज्य व्यवस्था की शुरुआत हो जाती है दोस्तों, और गैर बाजारी क्रियाएं जो थी उसकी उस वो बढ़ जाता है, ठीक है, जो गैर आर्थिक क्रियाएं होती हैं, गैर बाजारी क्रिया होती है, उसकी वो बढ़ जाता है, ठीक है, समझ में आता है। इस तरह से वाला क्वेश्चन यहाँ पे आपका कंप्लीट हो जाता है। लास्ट यहाँ पे इस इस पेज का लास्ट क्वेश्चन आपका, दिल्ली सल्तनत के अधीन राज्यों के स्वरूप की संबंधित आधुनिक इतिहासकारों के मतों की विवेचना कीजिए, ठीक है। दिल्ली सल्तनत के अधीन राज्य जो थे उनके स्वरूप में, ठीक है, उनके आधुनिक इतिहासकारों द्वारा, जो आधुनिक इतिहासकार आए उनके दोनों ने क्या विवेचना किया, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो यहाँ पे आप बात करोगे दोस्तों तो मैक्स वेबर, मैक्स वेबर करके एक मैं यहाँ पे बोलता हूँ आपको, ठीक है, आपको बस समझना है, ठीक है। तो मैक्स वेबर करके इकोनॉमिक एंड सोसाइटी, ठीक है, इकोनॉमिक एंड सोसाइटी के आते हैं, जिन्होंने बोला कि जो दिल्ली सल्तनत है वो दिल्ली सल्तनत क्या है, वंशानुगत है, ठीक है, वंशानुगत राज्य है, यहाँ पे उन्होंने वंशानुगत माना उसको, ठीक है, एक के बाद एक बनेगा, उसी का फैमिली का बनेगा। ये जैकब रसेल करके एक विचारक आए, जैकब रसेल ने माना कि जो राज्य क्या है उच्च अधिकारियों पर निर्भर है, राज्य क्या है उच्च अधिकारियों पर निर्भर है, उन्होंने ये माना, ठीक है। व्यापार, और उन्होंने जैकब ने ये भी बोला कर संग्रहण, ठीक है, व्यापार एवं वाणिज्य पर नियंत्रण, कानून व्यवस्था, ये सारे क्या है उच्च अधिकारियों पर निर्भर है, ठीक है। सारी चीज़ें अधिकारियों के कंट्रोल में आती है, चाहे कर को कलेक्ट करना हुआ, ठीक है, व्यापार को किस तरह से नियंत्रित करना है उसकी बात बात करो, ठीक है, या फिर कानून व्यवस्था के बारे में बात करो, ये सारा कुछ क्या है अधिकारियों पर निर्भर है।
तो पीटर जैक्सन, ठीक है, पीटर जैक्सन जो था वो दिल्ली सल्तनत का केंद्रीकृत राज्य माना गया, ठीक है। पीटर जैक्सन ने ये माना कि दिल्ली जो है क्या है, केंद्रीकृत राज्य है, ठीक है। केंद्रीकृत मतलब क्या, सारा कुछ जो कंट्रोल है एक व्यक्ति के हाथ में, राजा के हाथ में है, ठीक है, और सब उसको रिपोर्ट करते हैं और पूरा एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, तो केंद्रीकृत मानकर वो चलता है, ठीक है। यहाँ पे ग्यारह सौ बानवे में तराइन के युद्ध के बाद में दिल्ली सल्तनत की स्थापना होता है, ठीक है, ग्यारह सौ बानवे में, ठीक है, ग्यारह सौ बानवे के अंदर में तराइन युद्ध होता है, ये तराइन युद्ध के बाद दिल्ली सल्तनत की शुरुआत होती है, ठीक है। यहाँ पर रोमिला थापर, रोमिला थापर जो विचारक हैं वो कहती हैं कि एकता का अभाव था, ठीक है, दिल्ली की सल्तनत के अंदर में क्या था, एकता का अभाव देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे बताती हूँ स्थानीय सत्ता की आपसी झगड़े, आपसी संघर्ष, जो वहाँ के जो लोकल सत्ता था वो क्या था, उसका आपसी संघर्ष चल रहा था, ठीक है। निम्न स्तर पर सैन्य तकनीक तकनीकी, ठीक है, जो सैन्य तकनीक था वो बहुत छोटे स्तर का था, ठीक है, निम्न स्तर का था, ज़्यादा विकसित तकनीक नहीं यूज़ कर रहे थे वो, ठीक है। ग्यारह सौ बानवे में जो तराइन का युद्ध हुआ था उसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हुई थी, सॉरी दोस्तों, ग्यारह सौ बानवे का जो युद्ध हुआ उसके अंदर में पृथ्वीराज चौहान की हार हुई थी और उसी को तराइन के युद्ध के तौर पे जाना जाता है और वहीं से दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो जाती है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। और विभिन्न स्थानीय शक्तियों का उदय होने लगा था, नए नए शक्तियों का उदय होने लगा था, ये रोमिला थापर का यहाँ पे कहना था। तो आपने ये विचारकों का देखा, आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करोगे, जो भी विचारक है आप उसको हेडलाइन बनाओगे, विचारक का नाम मैंने आपको बता दिया, उसकी जो लाइनें हैं वो लिखोगे, फिर अगर विचारक का नाम लिखोगे, उसकी लाइनें लिखोगे, उसको एक्सप्लेन करोगे लाइनों को, तो इस तरह से आपका क्वेश्चन ये पूरा बनता हुआ चला जाएगा और बहुत अच्छे से आप इसका आंसर कर पाओगे, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चन आपका यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, छठा क्वेश्चन, प्राचीन भारत में विधि विधि के विभिन्न प्रकार के वर्णन कीजिए। विधि, प्राचीन भारत की जो विधि थी उसका वर्णन कीजिए। विधि यहाँ पे कौन विधि भाई, कैसी विधि, क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आने वाला, ऐसे अगर उठा के दे दिया जाए ना कभी तो आप कंफ्यूज हो जाएगा कौन सी विधि के बारे में बात कर रहा है। यहाँ पे कानून व्यवस्था की बात की जा रही है, ठीक है, यहाँ पे किसके बारे में बात की जा रही है, कानून व्यवस्था की। अब देखो यहाँ पे विधि की शुरुआत का मतलब क्या था कि अब जो अंग्रेज आए एक प्राचीन भारत के अंदर में, अंग्रेज से पहले जो था राजा जो राज कर रहे थे वो किस हिसाब से करें, तो कई तरह के पुस्तकें हमारे पास पड़ी हुई थी, प्राचीन ग्रंथ, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, ठीक है, मनु हो गया, कई तरह के ना मनुस्मृति जिसे हम बोलते हैं, तो कई सारे ग्रंथ पढ़ी हुई थी। तो उनके आधार पर पढ़ी हुई मतलब ये नहीं, मतलब हमारे हमारे सनातन धर्म में ही है वो सारी हमारे धर्म की बुकें हैं, तो उनके आधार पर अलग अलग तरह के रूल रेगुलेशन बनाया गया जो नागरिक तथा आपराधिक कानून के तौर पर देखा गया।
सॉरी दोस्तों, बहुत ज़्यादा मतलब अर्ली इन द मॉर्निंग में उठ के आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो उसके कारण थोड़ा सा होता है ना, बॉडी भी आपकी जवाब दे रही होती है जब आप डेढ़ घंटे नॉन स्टॉप बोल रहे होते हो और तीन चार घंटे और उम्मीद है कि बोलना पड़े आपको तब। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं विधि के बारे में। तो विधि क्या था, एक कानून व्यवस्था को हम कहते हैं। और जैसे मैंने बताया कि हमारे यहाँ पे बुक्स बहुत सारी पड़ी हुई थी, ठीक है। बुक्स के अंदर में क्या था कि रूल रेगुलेशन के बारे में गाइड किया गया था कि कैसे कैसे रूल रेगुलेशन कर सकते हैं। तो राजाओं ने क्या किया, उसके आधार पर दो तरह के कानून बनाए। कौन कौन से, तो नागरिक कानून और आपराधिक कानून, ठीक है। वो कौन कौन से होते हैं मैं आपको ना फटाफट एक बार बोलता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा है, अगर मैं एक एक लिखूंगा तो फिर तो मेरी ज़िंदगी बीत जानी है और आपकी भी। पहला होता था ऋण चुकाना, ठीक है, ऋण चुकाने के लिए कानून, जमा एवं प्रण के लिए कानून। तीसरा होता था यहाँ पे स्वामित्व बिक्री के लिए कानून, ठीक है। और चौथा होता था साझेदारी की चिंताएं, जो पार्टनरशिप होता था उसको लेकर कानून, उपहारों और अवमान्यकरण के लिए कानून, ठीक है, मजदूरी ना देने के लिए कानून, ठीक है, करार और पाल, करार का पालन करने के लिए कानून, ठीक है, आपने किसी से पार्टनरशिप में करार किया उसके लिए कानून, खरीद बिक्री के लिए रद्द होने के लिए कानून, जो भी खरीद बिक्री कर रहे हो उसके रद्द होने के लिए कानून, मालिक नौकर के मतभेद के लिए कानून, ठीक है, सीमा को लेकर विवाद के लिए कानून, जो भी सीमा विवाद हो रहा है उसको लेकर कानून, ठीक है, प्रहार के लिए कानून, अगर आपने किसी पर हमला कर दिया उसके लिए कानून, मानहानि के लिए कानून, ठीक है, चोरी के लिए कानून, डकैती के लिए कानून, हिंसा के लिए कानून, अवैध संबंध के लिए कानून, ठीक है, पति पत्नी के बीच कर्तव्य के लिए कानून, पति पत्नी के कर्तव्य मतलब अगर अफेयर की बात कर रहे हैं यहाँ पे, सिंपल सी बात, ठीक है, बंटवारे के लिए कानून, जुआ और सट्टा के लिए कानून, ये तो उन्होंने लिस्ट बनाया, ठीक है, कि भैया इनके आधार पर हमें कानून बनाना है। पर जो लोग थे हमारे बहुत ज़्यादा तेजस्वी थे, ठीक है, और तेजस्वी लोगों के कारण से क्या हुआ, उन्होंने इन लिस्टों को तोड़ते हुए कुछ नए वर्ड जुड़ते हुए चले गए, ठीक है, तो नए कानून की ज़रूरत पड़ने लगी, तो वो सफल नहीं रह पाया उतना। पर उस टाइम के हिसाब से बहुत बड़ा सोच कर उन्होंने बनाया था आगे तक का कि ये चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। मैं आप मतलब ये कानून व्यवस्था इस तरह से था। जैसे अब यहाँ पे कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट बताते हैं कि मृत्यु के पश्चात बंटवारा होगा, ठीक है, जो माता का माता पिता की मृत्यु के मृत्यु के बाद ही बंटवारा किया जा सकता है, इसके बारे में वो बात करते हैं भैया कि मृत्यु के पश्चात बंटवारा, ठीक है। संपत्ति के अंदर में बराबर का हिस्सा बनेगा, जो संपत्ति होगी उसके अंदर में सभी को बराबर बटेगा, और जो बड़ा पुत्र है, ज्येष्ठ पुत्र है, उसको थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, तो यहाँ पे भी वो चीज़ें सेम रिपीट होती है, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा आता है सातवां, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में बंगाल प्रशासन की प्रमुख विशेषताएं, जो बंगाल प्रशासन था उसकी विशेषताएं। ये क्वेश्चन अब समझ में आ रहा है आपको, पर अगला ऊपर वाला क्वेश्चन जो था ना छठा, वो किस किस बच्चों को समझ में आया वो मुझे वो मुझे बताना। जब मैंने फर्स्ट टाइम मेरे पास आ गया ना क्वेश्चन कि ये क्वेश्चन है इसको सॉल्व करो, तो मैं पहले सोचा कि यार ये क्वेश्चन ही है ना, ये गलती से पता चला एमए वाले बच्चों को दे दिया है, एमए का ही है ना, ठीक है, क्योंकि इस तरह का क्वेश्चन उसने लिखा है ना, कोई बेस ही नहीं पता चल रहा कि क्या है। कहता है भारत, उत्तर प्राचीन भारत में विधि के प्रकारों की, मतलब एक तरह का ना मेथड, कानून बनाने का मेथड क्या था, किस आधार पर बनाया गया, उसके बारे में वो बात करता है और वही यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, समझ में आता है। अब यहाँ पे हम बात करें अगला क्वेश्चन के बारे में कि बंगाल की प्रमुख प्रशासन विधि क्या थी। तो यहाँ पे आता है स्थानीय, स्थानीय स्तर पर भूमिधारक थे। ठीक है, स्थानीय स्तर पर भूमिधारक थे। आप फटाफट लिखते जाइए। जमींदारों की अपार अधिकार थे, जमींदारों के पास क्या थे, अधिकार थे। राजस्व संग्रहण की व्यवस्था की गई थी, किस तरह से टैक्स वसूलना है इसके बारे में बातचीत हो गई थी भाई, किस तरह से उसकी व्यवस्था थी। कानून व्यवस्था की शुरुआत की गई, बनाया गया, मतलब कानून व्यवस्था बनाया गया। ठीक है, प्रांतीय अधिकारी, भूमिधारक और किसानों को नियंत्रण, ठीक है, राजा द्वारा रखा जाता था। मतलब वहाँ पे जो व्यवस्था थी, व्यवस्था प्रशासन व्यवस्था द्वारा रखा जाता था। किन किन पे, तो प्रांतीय अधिकारी जो अधिकारी नियुक्त करते थे प्रांत के अंदर में उनके ऊपर, भूमि धारकों के ऊपर में जो जमीन के, जमीन जिनके अंडर में है, किसानों के जो है किसानों के ऊपर में नियंत्रण रखा जाता था। ठीक है, अठारहवीं शताब्दी के दौरान में केंद्र सरकार के कमजोर होना शुरू हो गई थी। धीरे धीरे जो केंद्र के जो केंद्र प्रशासन व्यवस्था थी वो क्या होने लगी, कमजोर होने लगी। ठीक है, मनसबदारों की शक्तियाँ कमजोर हुई, जो मनसबदार हुआ करते थे वो उनकी भी शक्तियाँ कमजोर हुई, मनसबदारी व्यवस्था की जहाँ पे शुरुआत हो गई थी। ठीक है, शाही सैन्य दस्तो दस्ता जो था घट गया, जो शाही लोग हुआ करते थे, शाही दस्ता होता था वो घटता चला गया। ठीक है, सैनिक कम होते चले गए, सैनिक की संख्या कम हुई। दिल्ली की देन पे, दिल्ली दे योजना मुश्किल हो गया, क्योंकि टैक्स भरना पड़ता था सभी लोगों को, तो दिल्ली को टैक्स वो दे नहीं पाते थे, दिल्ली के टैक्स देना मुश्किल होता चला गया। राजस्व की मांग अधिक बढ़ने लगी, टैक्स की जो बढ़ोतरी मांग थी वो बहुत ज़्यादा हो गई कि भैया आपको ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ेगा। तो इस तरह से सारे पॉइंट्स बन जाते हैं बंगाल की प्रशासनिक व्यवस्था के प्रमुख विशेषताओं के। ठीक, किस तरह से उनकी विशेषताएं थी ये बनकर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। तो भारत में औपनिवेशिक, ठीक है, भारत में औपनिवेशिक राज्य के दस्तावेजों को एकत्रित एवं संकलित करने के लिए अभियान किस प्रकार से उनके शासन द्वारा बनाए रखने के लिए सुरक्षित किए गए। अब मतलब ये कहने का मतलब ये है, क्वेश्चन बहुत बड़ा लिखने से क्वेश्चन का आंसर बहुत बड़ा बने ये जरूरी नहीं है। ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखना। यहाँ पे क्वेश्चन ये सिंपल सा पूछ रहा है, आठवां क्वेश्चन, कि भारत में जो औपनिवेशिक काल के दौरान में जो दस्तावेज को एकत्रित किया गया, इकट्ठा किया गया, ठीक है, संकलित किया गया, तो उनके अभियान पूरा चलाया गया, तो किस प्रकार से शासन व्यवस्था को सुरक्षित बनाए रखने के लिए किए गए। ठीक है, अब आप ना बुक पढ़ रहे हो तो बुक पढ़ने का रीज़न क्या है कि आप उसको चीज़ को सीखो और सीखने के बाद अपनी रियल लाइफ में उसको इम्प्लीमेंट करो। ठीक है, अपने जो ज़रूरी की चीज़ों पे उनको इम्प्लीमेंट करो। तो वहाँ पे जब औपनिवेशिक काल का शुरुआत हो जाता है, अपने चरम पे रहता है औपनिवेशिक काल, तो वो भी क्या करता है कि जो भी राजा महाराजा थे उनकी बुकों को कलेक्ट करता है, इकट्ठा करता है, वहाँ के बारे में पता लगाता है कि राजा का शासन व्यवस्था कैसा था, राजा शासन कैसे करता था, लोगों से कैसे डील करता था, ठीक है, हर जगह के लोग अलग अलग तरह के थे, तो उसके बारे में वो पता लगाना शुरू किया, जिससे वो अच्छे तरह से सुचारू रूप से अपने औपनिवेशिक काल को कायम रख सके, ठीक है। तो उन्होंने इसकी शुरुआत कैसे हो जाती है, तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को लेकर वो, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद उन्होंने सैनिक भर्ती को लेकर, जब वो अठारह सौ सत्तावन के अंदर में विद्रोह हुआ तो उनको लगा कि भैया आगे चल के ये क्या हो सकता है कि हमारे लिए खतरा बन सकता है, तो उन्होंने क्या किया, सैनिक भर्ती शुरुआत कर दी, सेना भर्ती शुरुआत करी, ठीक है। औपनिवेशिक सिद्धांतों के ऊपर में जोर दिया, जो उनके औपनिवेशिक सिद्धांत होते थे उनके ऊपर में उसने जोर देना शुरू कर दिया, ठीक है। बांटो और राज करो की नीति की शुरुआत कर दी अंग्रेजों ने। आपने कई बार सुना होगा, ठीक है, कि बांटो और राज करो, जिसमें हिंदू मुस्लिम को लड़ा दो, ठीक है, अलग अलग तरह के धार्मिक कट्टरता फैला दो, जिससे वो अब उन दोनों को बांट के रखोगे तो आप हमेशा राज कर पाओगे। इसकी शुरुआत कर दी थी अंग्रेजों ने, ठीक है, जिसके कारण से ये मतलब उन्होंने सीखा, राजाओं के दस्तावेजों से सीखा कि किस तरह का चीज़ें हम कर सकते हैं। तो ये उनको सीखने के बाद उनको ये मिलता है रिजल्ट कि बांटो और राज करो की जो नीति थी वो सबसे बेस्ट रहेगी। सामाजिक व्यवस्थापन, ठीक है, जो सामाजिक लोग थे वो किस तरह से बिछड़ रहे थे उसके बारे में वो बात यहाँ पर करता है, ठीक है दोस्तों, समझ में आता है। तो यहाँ पे आठवां क्वेश्चन आपका ये हो जाता है। लास्ट आपका यहाँ पे इस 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 क्वेश्चन पेपर का लास्ट यहाँ पे क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन बनता है, नौवां क्वेश्चन, मुगलों के अधीन प्रांतीय तथा स्थानीय प्रशासन पर टिप्पणी कीजिए। जो मुगल के अधीन जो प्रांतीय और प्रांतीय और स्थानीय प्रशासन व्यवस्था था उसके बारे में बात करें तो प्रांतों को बांटा गया, अलग अलग पार्टों में बांटा गया, ठीक है। जिससे जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया ना प्रांतों का विभाजन, प्रांतों का विभाजन का रीजन क्या था कि अब अगर एक राज्य है, एक राज्य को आप दस पार्ट में बांट दे तो टोटल उसके अंदर में दस टुकड़े हो गए। आप अगर सिर्फ दस लोगों से ही बात करोगे तो आप उन सभी पूरे राज्य की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। कैसे? अब जैसे दिल्ली का एग्जाम्पल लेकर चलते हैं, दिल्ली के मालिक कौन भैया? तो केजरीवाल जी दिल्ली के मालिक हैं, ठीक है। तो दिल्ली के मालिक होने के साथ साथ उनके अंडर में टोटल सत्तर विधायक हैं, ठीक है। तो क्या अब दिल्ली मेरे केजरीवाल जी मेरे साथ कहते हो ना पूछते हैं कि विश्वजीत जी बताइए आपकी गली में क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, आपको क्या ज़रूरत है, दिल्ली के अंदर में क्या कमी है, वो मुझसे नहीं आके पूछते भैया। वो क्या करते हैं, और अगर मुझसे आकर पूछेंगे तो मेरे जैसे कितने हैं, ढाई करोड़ लोग दिल्ली के अंदर में रहते हैं, और ढाई करोड़ लोगों के पास जाना पड़ेगा पाँच साल के अंदर में तो, तो जाने सारे ढाई करोड़ लोगों के पास, ठीक है। तो वो क्या करते हैं भैया, वो सत्तर लोगों को नियुक्त कर रखा है, ठीक है। उन्होंने नियुक्त नहीं किया, मतलब वो निर्वाचित हुए हैं, चुनाव जीत कर आए हैं, वो भी अरविंद केजरीवाल जी की तरह ही, ठीक है। तो जो सत्तर लोग हैं ना, ठीक है, जो ये सत्तर लोग हैं ना, ये क्या करते हैं, रिपोर्ट करते हैं केजरीवाल जी को कि भैया मेरे यहाँ पे ये प्रॉब्लम है, मेरे यहाँ पे ऐसा चल रहा है, मेरे यहाँ पे वो चीज़ें चल रही हैं, फिर उसके बाद वो कार्य किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से प्रशासनिक व्यवस्था इनका वर्क करता था। स्थानीय व्यवस्था की बात करें तो वो भी सेम पैटर्न में वर्क करता था, ठीक है। टैक्स वसूली के लिए भी अगर कुछ भी टैक्स वसूलना हो तो इनके ऊपर में अधिकार होता था, कानून व्यवस्था लागू करवाना हो तो भी इनके ऊपर अधिकार होता था, ठीक है। कृषि व्यवस्था को सुचारू रूप से देखना हो, देखभाल करना हो तो भी इनके ऊपर लागू होता था। तो इस तरीके से पूरा चलता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो आपका यहाँ पे आएगा, पांचवा क्वेश्चन पे पेज नंबर फाइव, ठीक है, 2000 जून 2017 का क्वेश्चन पेपर आ गया दोस्तों, जून 2017, ठीक है। आप मुझे दो सेकंड दीजिएगा दोस्तों, मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, मेरा गला बहुत ज़्यादा सूख रहा है। Friends thank you so much. वापस से स्टार्ट करते हैं। जून 2017 अगला हमारा क्वेश्चन पेपर MHI 04, भारत में राजनीतिक संरचनाएं। सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर तीन घंटे के अंदर में करना है, 500 वर्ड के अंदर में हमें आंसर देना है, ठीक है। वापस से स्टार्ट करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। देखो भूकाल के अंदर में, बौद्ध काल के अंदर में, बौद्ध काल मतलब कि गौतम बुद्ध वाला टाइम, ठीक है। बौद्ध काल के अंदर में नहीं कि बौद्ध वहाँ पे राजा था, ऐसा कुछ नहीं। वहाँ पे जो बौद्ध के अनुयायी थे उनके टाइम में जो भी राजा थे तो उनके ग्रंथों के अंदर में उनका जिक्र मिलता है। सूत्र पिटक, त्रिपिटक, जो ऐसे ऐसे बुक थी ना, उनके अंदर में उनका जिक्र मिलता है, तो जिसके बेसिस पे उनका आधार मानकर हम उसको जिक्र करते हैं यहाँ पे। तो बौद्ध काल में भू क्षेत्रीय राज्यों का उद्भव उद्भव हुआ, उसकी विवेचना करना, उसके बारे में हमें बताना है, ठीक है। तो किस तरह से था, क्या था, इसके बारे में बात करें तो कृषि कार्य का प्रारंभ हो चुका था यहाँ पे, कृषि कार्य का प्रारंभ हो चुका था, ठीक है। लोहे का उपयोग, ठीक है, लोहे का उपयोग शुरू हो गया था। उसके बाद आप बात करो तो शिल्प उद्योग का विकास हुआ, शिल्प उद्योग का विकास हुआ। आगे बात करो आप दोस्तों तो धातु की मुद्रा का प्रचलन हुआ, ठीक है, मुद्रा का प्रचलन हुआ। यहाँ पे हम आगे देखें तो प्राकृतिक धान का उत्पादन, ठीक है, यहाँ पे धान का उत्पादन हुआ, धान का उत्पादन की शुरुआत हो गई थी। वर्ण वर्ण विभाजन की शुरुआत हो गई थी, वर्ण व्यवस्था, वर्ण विभाजन की शुरुआत हो चुकी थी। संस्थागत असमानताएं फैली, वैश्य और शूद्रों में पर कृषि की जिम्मेदारी डाली गई, ठीक है, जो निम्न वर्ग था वैश्य और शूद्र, उनके ऊपर में कृषि की जिम्मेदारी डाली गई। अनुष्ठान की शुरुआत की जाने लगी। अनुष्ठान क्या होता है? तो अनुष्ठान जैसे यज्ञ वज्ञ होता था तो उसकी शुरुआत की जाने लगी। अब यहाँ पे कहता है क्या कि भू क्षेत्रीय राज्य का उद्भव कैसे हुआ, ठीक है, भू क्षेत्रीय राज्य। तो सबसे पहले भैया कृषि की शुरुआत हुई, लोहे का उपयोग किया जाने लगा, शिल्प का उद्योग का विकास हुआ, धातु की मुद्रा का प्रचलन बढ़ा, ठीक है, प्राकृतिक धान का उत्पादन बढ़ा, वर्ग विभाजन हुआ। वर्ग विभाजन किस प्रकार से हुआ तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, इस तरह से वर्ग विभाजन हुआ। जो निम्न दो दो वर्ग थे वैश्य और शूद्र, उनको कृषि की जिम्मेदारी दी गई, ठीक है, संस्थागत असमानताएं बढ़ने लगी, ठीक है, वैश्य और शूद्रों को कृषि की जिम्मेदारी मिली, वंशागत समाज का विकास हुआ, ठीक है, वंशक्रम समाज का विकास हुआ कि मेरे बाद ये बनेगा, इसके बाद ये बनेगा, इस तरह से, ठीक है। कृषि भूमि कृषि भूमि निजी संपत्ति के तौर पर मानी गई, जो कृषि भूमि होता था उसको निजी संपत्ति के तौर पर देखा जाने लगा। अनुष्ठानों का शुरुआत हुआ, बलि प्रथा की शुरुआत हुई, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती हैं आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंदर में। क्वेश्चन नंबर सेकंड की हम बात करें तो तीसरी से छठी शताब्दी के अंदर में, ठीक है, तीसरी से छठी शताब्दी छठी शताब्दी में दौरान में दक्षिण भारत की राजनीतिक व्यवस्थाओं के स्वरूपों की सामाजिक आधार पर टिप्पणी कीजिए। सामाजिक आधार पर हमें दक्षिण भारत के बताना है तीसरी से छठी शताब्दी के दौरान के टाइम पीरियड का। रफ करते हैं पहले फटाफट थोड़ा सा। तो यहाँ पे हमें ये बताना है, इसका अब स्टार्ट करें तो दक्षिण यहाँ पे शासक घरानों की राजनीतिक पद्धति, ठीक है, जो शासक घराना हुआ था उनकी खुद की राजनीतिक पद्धति यहाँ पे विकास हुआ, ठीक है, राजनीतिक पद्धति का विकास। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पॉइंट आता है सामाजिक उदय, सामाजिक उदय हुआ, ठीक है, यहाँ पे क्षेत्रीय शक्ति का विकास हुआ, ठीक है, शासक वंशों का उदय हुआ, जो शासक वंश मतलब जो राजा के बाद उसका बेटा बनेगा उस तरह के शासक वंशों का उदय हुआ, ठीक है, नए नए शासक वंश आए जैसे चोल, चेर, पांड्यन, ये सारे शासक वंशों का उदय हुआ। सामाजिक स्तर पर एक स्पष्ट वर्ग का प्रतिनिधित्व ब्राह्मण क्षेत्रीय कर रहे थे, ठीक है, मतलब एक अस्पष्ट वर्ग का पूरा तरह से नियंत्रण जो था वो ब्राह्मण क्षेत्र द्वारा किया जा रहा था, ठीक है। आगे हम बात करें तो ब्राह्मण क्षेत्रीय द्वारा कार्यकलापों और सामाजिक स्तर के को अपनाया गया, अलग अलग तरह के जो कार्य थे, क्रियाकलाप थे, उसको ब्राह्मण क्षेत्रीय द्वारा अपनाया गया। ब्राह्मण के पास मुख्य जिम्मेदारी है नॉर्मली क्या होता था, अनुष्ठान कराना, पूजा पाठ कराना, ठीक है, शिक्षा प्रदान करना, ये सब रहा। और जो क्षेत्रीय हुआ करते थे उनका काम क्या था, तो राज करना, शासन करना, या फिर राज करना, शासन करना, या फिर उनके पास काम क्या होता था, अपना वो युद्ध करना, ठीक है, युद्ध करना, ये उनका काम रहा, इस तरह से उनका चलता चला गया, ठीक है। भारतीय राजतंत्रों का विकास हुआ, राजतंत्र का जो राजतंत्र व्यवस्था था, ठीक है, राजतंत्र, उसका विकास होता है। और राजनीतिक सत्ता की स्थापना हुई, राजनीतिक सत्ता, अलग अलग तरह की राजनीतिक सत्ता का यहाँ पे स्थापना होता चला गया, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे ये वाला खत्म हो जाता है। इस तरह से आप लिख सकते हो। यहाँ पे बस मैं आपको शॉर्ट में डिस्क्राइब कर रहा हूँ कि किस तरह से आप क्या आंसर बन सकता है और क्या लिख सकते हैं आप इसमें, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके अंदर में आ जाता है भैया तीसरा क्वेश्चन, प्रारंभिक मध्यकालीन भारत की ओर संक्रमण, ठीक है, प्रारंभिक मध्यकालीन भारत की ओर संक्रमण, संक्रमण के विषय में विभिन्न मतों की परीक्षण कीजिए कि भाई किस तरह से प्रारंभिक मध्यकालीन भारत के अंदर में संक्रमण हुआ। तो यहाँ पे जी डी कोसाम्बी, G D Kosambi, R D Sharma, B N S Yadav, ठीक है, बी एन एस यादव, ये चार पांच जो विचारक आ जाते हैं, तीन विचारक हैं और भी कई तरह के विचारक आते हैं, इनके द्वारा अलग अलग तरह की बातें कही गई, जिसमें कहा गया कि इन्होंने पूरी हिस्ट्री को, मतलब ये देखो D B G D G D Kosambi हैं, ठीक है, G D Kosambi, D D Kosambi sorry, R S Sharma हो गया, बी एस एन यादव हो गए। ये जो तीन विचारक हैं इन्होंने क्या किया, पूरे हिस्ट्री को टोटल तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है, तीन पार्ट में डिवाइड किया, जिसमें फर्स्ट पार्ट में उन्होंने माना कि सात से लेकर बारह तक पढ़ना है हमें, मतलब सातवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक। दूसरे पार्ट में माना उन्होंने बारहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी के बीच में। तीसरे माना उन्होंने सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के बीच में। रीज़न क्या था इस तरह से डिवाइड करने का कि स्टडी आसान हो, समझने में आसान हो, कि एक टाइम पीरियड हो कि इस टाइम पीरियड के अंदर में यही परिवर्तन हुआ और उस टाइम पीरियड को आप पढ़ो, ठीक है। दूसरे टाइम पीरियड के अंदर में ये परिवर्तन हुआ, उस टाइम को हमने पढ़ा। तीसरे टाइम पीरियड के अंदर में ये निम्न परिवर्तन हुए और उसको हमने पढ़ा। तो इस तरीके से उन्होंने इसको बांटा, ठीक है। यहाँ पे राजनीतिक व्यवस्था का विखंडन देखने के लिए मिल जाता है। राजनीतिक व्यवस्था का क्या होता है, विखंडन। राजनीतिक व्यवस्था का विखंडन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। भू संपत्ति वाले समूह का उदय होता है, नए नए भू संपत्ति वाले समूह का उदय हो जाता है। और अर्थव्यवस्था, व्यापार और शहरीकरण कमजोर होने लगा, शहरीकरण कमजोर हुआ, अर्थव्यवस्था कमजोर हुआ, व्यापार गिरा, ठीक है। इसके बारे में किसानों का शोषण बढ़ता चला गया, ठीक है। जातियों की बहुलता बढ़ी, ठीक है, जाति जो थी उसकी बहुलता बढ़ती चली गई। विचारधारा और संघर्ष, विचारधारा और संघर्ष बढ़ा, ठीक है। संघर्ष मतलब एक आइडियोलॉजी डिफरेंस आता चला गया लोगों के अंदर में। भूमि अनुदान की व्यवस्था की शुरुआत की जाने लगी और अर्थशास्त्र प्रमुख स्रोतों में से एक था। इसको, इन सभी को पढ़ने के लिए अर्थशास्त्र जो बना वो प्रमुख स्रोतों में से एक था, ठीक है, समझ में आता है। तो ये इस तरह से ये तीसरा क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो जाता है। अब हम बात करते हैं दिल्ली सल्तनत के, वापस से दिल्ली सल्तनत के बारे में। तो दिल्ली सल्तनत के अधीन राज्य की विशेषताओं का विश्लेषण विशेष रूप से फ़र्क ए मुदीर और बर्नी के रचनाओं में कीजिए। यहाँ पे दो अलग अलग राइटर आते हैं, फ़र्क ए मुदीर और बर्नी। अब फ़र्क ए मुदीर और बर्नी की हम बात करें तो फ़र्क ए मुदीर ने क्या लिखा था, किताब अल हर्ब लिखा था, ठीक है, आपको नाम याद रखना है, किताब अल हर्ब, ठीक है, आदाब अल हर्ब किताब मतलब बुक फ़र्क ए बर्नी मुदिब मुदब्बिर ने, फ़र्क ए मुदब्बिर ने एक किताब लिखी जिसका नाम था आदाब अल हर्ब, ठीक है। ये किसके लिए लिखा गया, तो ये इल्तुतमिश के लिए लिखा गया और इसके अंदर में टोटल 40 लेसन को ऐड किया गया, 40 लेसन थे, 40 चैप्टर्स को ऐड किया इसने। 40 चैप्टर में से जो शुरुआत के 12 चैप्टर्स थे वो राजा के गुणों के बारे में बात करता है कि भैया राजा कितना अच्छा था, तारीफ में उसके रहता है। और बाकी जो 28 चैप्टर बचते हैं उसमें युद्ध कला के बारे में बताया गया, ठीक है, प्रशासन व्यवस्था के बारे में बताया गया, जिसका हम यहाँ पे जिक्र करने वाले हैं। उन्होंने बताया कि मंगोलों को उन्होंने खतरा माना, जो दिल्ली सल्तनत था वो मंगोल को खतरा मान के चल रहा था, क्योंकि जिस तरह से वो इन्विजन कर रहा था वो दिल्ली सल्तनत के लिए खतरा बनता हुआ दिख रहा था, ठीक है। गैर मुस्लिम पर जजिया कर लागू किया गया, ठीक है, जो गैर मुस्लिम हुआ करते थे, जैसे मतलब मुस्लिम छोड़कर जो भी जाति हुआ करते थे, बिना मुस्लिम के जो लोग थे उन सभी पे जजिया कर लगाया गया। ये गैर मुस्लिम होने का कर था, टैक्स था कि आप मुस्लिम नहीं हो तो आपको टैक्स भरना पड़ेगा या फिर आप मुस्लिम धर्म को अपना लो, ठीक है। इस तरह की इनके पास रास्ता छोड़ा गया। सत्ता वर्ग, सत्ता शासक वर्ग के हाथ में था, जो सत्ता था, पूरा जो कंट्रोल था किसके हाथ में था, तो शासक वर्ग के, राजा के हाथ में कंट्रोल था, ठीक है। इस्लाम को कबूल करना एक उपाय के तौर पे रखा गया। अगर आप युद्ध करते हो, आप नहीं जीत पाते हो, ठीक है, हारने के बाद क्या करना पड़ेगा, आपको इस्लाम कबूल करना पड़ेगा। या आप युद्ध कर रहे हो तो युद्ध करने से पहले आप इस्लाम कबूल कर लो, जिससे हम आपको छोड़ देंगे। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे शुरुआत की गई और ये इसकी बुक में बताया गया है, ठीक है, मुद्दिबिर की बुक में ये बताया गया, इसका जिक्र किया गया है, ठीक है। मालिक मालिक की आज्ञा मानना, इसकी विचारधारा को माना गया कि राजा को आप मालिक के तौर पर मानो, हेड मानो, ठीक है। और राजा को इवन भगवान से भी कंपेयर किया गया कि खुदा है, ठीक है, खुदा के तौर पर उनको देखा गया। समझ में आता है। अब बर्नी की बात करें, बर्नी यहाँ पे जो दूसरे विचारक आ जाते हैं आपके, वो विचारक नहीं राइटर आ जाते हैं। बर्नी, बर्नी की अगर हम बात करें तो बर्नी ने किताब लिखी फतवाए जहांदारी, जहांदारी, ठीक है, फतवाए जहांदारी, जो तुगलक के टाइम पीरियड में लिखा गया। टोटल चौबीस अध्याय थे इसके अंदर में, ठीक है। इन्होंने बोला, इन्होंने क्या बात करा, केंद्र न्याय होना चाहिए, ठीक है, केंद्र न्याय होना चाहिए पूरा, जो मतलब अगर किसी भी चीज़ सत्ता के अंदर में जो मेन बिंदु होना चाहिए, न्याय को फोकस करना चाहिए। न्याय करना शासन, शासक वर्ग का प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए। जो राजा है उसका प्रमुख उद्देश्य क्या होना चाहिए, न्याय होना चाहिए। राजा को क्या करना चाहिए, न्याय करना चाहिए, इसके बारे में वो बात करता है, ठीक है। यहाँ पे कहता है कि सत्ता कायम रखने के लिए अलग अलग तरह के युद्ध की जरूरत पड़ती है, वो युद्ध करने चाहिए, ठीक है, सत्ता कायम रखने के लिए। सद्गुण अवगुण की बात करता है कि हर राजा के अंदर में सद्गुण होते हैं, अवगुण होते हैं, उसके बारे में बात करता है, ठीक है। कानून व्यवस्था की बात करता है, मुसलमान शासक का आदेश, जो शासक कभी भी होना चाहिए वो मुसलमान होना चाहिए, इसके बारे में बात करता है। उच्च पदों पर हमेशा मुसलमानों की नियुक्ति की जानी चाहिए, इसके बारे में बात करता है। वो मुसलमान को खुदा का संदेशवाहक के तौर पे देखा उसने, ठीक है, जो राजा होता है उसको भगवान के समान माना उसने, ये सारी चीज़ देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों ये जितनी भी बुक लिखी गई ना, एक तरह से ये आपकी बुक में ही बताया गया है कि ये, ये पूरी तरह से न्याय संगत नहीं थी। न्याय संगत नहीं थी कहने का मतलब क्या है कि सपोज करो दिल्ली के मालिक ने आपको बुलाया, कौन, केजरीवाल जी ने, ठीक है, अपने आप को बोलते हैं ना दिल्ली का मैं मालिक हूँ, दिल्ली का मालिक हूँ, तो मतलब मान लो किसी ने नहीं बुलाया, मोदी जी ने नहीं बुलाया आपको, ठीक है। अब बुलाने के बाद आपको कहते हैं कि भैया एक काम है, आप क्या कीजिए, आपको एक बुक लिखनी है। बुक लिखनी है किसके ऊपर में, हमारी सरकार के ऊपर में। अब बहुत सारी नीतियाँ ऐसी हैं मोदी सरकार की, केंद्र सरकार की, ठीक है, कि वो बहुत अच्छी हैं, और बहुत सारी नीतियाँ ऐसी हैं कि वो बहुत ख़राब हैं।
अब आपको पूछ रहे हैं कि आप लिखना है, बुक लिखना है, ठीक है, हम आपको इतने पैसे देंगे, तो आप क्या खराब वाला नीतियाँ बताओगे कि ये खराब है और उसकी आलोचना खुलकर करोगे? अगर बता भी रहे हो तो क्या आप खुलकर उसकी आलोचना कर पाओगे? यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन ये बनकर आता है, ठीक है। तो इसी तरह से ये था कि मुदब्बिर हो गया, चाहे बरनी हो गया, और भी बहुत सारे विचारक आए, वो खुलकर इसकी आलोचना नहीं कर पाए। पर जो अलग अलग वो यात्रा वृत्तांत देखने के लिए मिलता है, जैसे आप इब्न बतूता को पढ़ोगे, अलग अलग पढ़ोगे, तो वहाँ पे खुलकर आलोचना भी की गई है, उनकी खुलकर तारीफ भी की गई है, पर कहीं ना कहीं वो भी बायस्ड हैं अलग अलग तरह से चीज़ों को लेकर, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन हमारा आता है। पांचवा क्वेश्चन कहता है कि भारत में औपनिवेशिक काल में द्वारा अपनाए गए नियंत्रण के प्रमुख प्रशासनिक तरीकों के बारे में बात कीजिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को दोस्तों मैं करवा चुका हूँ, कब आप देख सकते हो, तो जून का क्वेश्चन पेपर 2016 का खोल लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका चार मिल जाएगा, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, अगले पेज पे हम बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारा चोल शासक के अधीन प्रशासनिक संस्थागण। ये वाला भी करवाया हुआ है क्वेश्चन, आपको क्या करना है, जून में जाना है, जून 2016 के अंदर में, और वहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः यही है। अगला क्वेश्चन आ जाता है विजयनगर। विजयनगर में नायक, ठीक है, नायक और अयगर व्यवस्था पर टिप्पणी कीजिए। अयगर, अब नायक को पहले हम समझते हैं नायक है होता क्या है। तो नायक को प्रांतीय प्रशासन व्यवस्था के तौर पे देखा गया, ठीक है। नायक सेना नायकों के को, को कहा जाने लगा, जो नायक होते थे सेना नायक मतलब एक तरह का लीडर, ठीक है, जो लीड कर रहा है, नायक है, ठीक है। वेतन के बदले में वे अधीनस्थ सेना रख रखाव के लिए विशेष भूखंड और अमरन अमरन प्रदान की जाती थी। मतलब मान लो वो राजा के लिए काम कर रहा है तो राजा भैया उसको सैलरी देगा ना, प्रॉपर सैलरी देगा। अगर राजा सैलरी नहीं दे पा रहा है तो राजा क्या करता था कि उन्हें भूमि का टुकड़ा दे देता था कि आप इस भूमि के टुकड़े पे राज करो, इस भूमि को पालो, ठीक है, मतलब इस पे करो, और उसके बदले में आप क्या कर सकते हो, सैनिक रख सकते हो, ठीक है। आपको जो आप अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगा तो आप मुझे सैनिक दोगे, ठीक है, मैंने मैंने ज़मीन दिया आपको, उस पर आप खेती कर लो, ठीक है, आप खेती कर कर कमाओ खाओ, ऐसे करके नायकों को मतलब रखा जाता था, ठीक है, समझ में आता है विजयनगर के अंदर में। आ, अब यहाँ पे अयगर व्यवस्था की अगर बात करो तो अम, इनको जो नायक होते थे उनको अमर नायक के तौर पे भी कहा जाता था कि क्या है, अमर नायक है, ठीक है, अमर नायक। अयगर व्यवस्था की अगर हम बात करें तो ग्रामीण प्रशासन व्यवस्था थी, ठीक है, ग्रामीण स्तर पे वर्क करती थी, ठीक है। स्वतंत्र इकाई के रूप में ग्रामों में विभाजित थी, ठीक है, स्वतंत्र इकाई के तौर पे राज करती थी। शासन के लिए बारह शासकीय व्यक्तियों को नियुक्त किया गया, ठीक है, टोटल मान लो बारह अयगर लोगों को नियुक्त किया गया, ठीक है, और नियुक्ति सरकार द्वारा किया जाता था, मतलब राजा द्वारा नियुक्ति किया जाता था, ठीक है, प्रशासन व्यवस्था द्वारा नियुक्ति किया जाता था। इन सभी के ऊपर में एक अधिकारी की नियुक्ति होती थी जो इनके ऊपर नज़र रखता था, ठीक है, समझ में आता है।
अगला हम क्वेश्चन की ओर जाएं दोस्तों तो अगला क्वेश्चन आपका आठवां क्वेश्चन बनता है, भारत भारत में मुगल राज्य, ठीक है, भारत में मुगल राज्य की प्रकृति संबंधित विभिन्न मतों का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे मुगल राज्य के बारे में बात करें तो अलीगढ़ के विद्वानों ने, मतलब अलग अलग जो लोगों के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पे मैं विचारकों का नाम ले रहा हूँ, आपको बस नोट करना है। ठीक है, क्या है तो यहाँ पे पहला आ जाता है अलीगढ़ के विद्वान। अलीगढ़ के विद्वान ने कहा कि मुद्रा व्यवस्था की शुरुआत हो चुकी थी। ठीक है, यहाँ पे दूसरा कहते हैं कि वित्तीय व्यवस्था की शुरुआत हो चुकी थी। ठीक है, मुद्रा विनिमय के लिए अलग अलग तरह से चीज़ें की जाती थी। तीसरा यहाँ पे आप देखोगे तो कि मुगल पद पदानुक्रम प्रणाली, मतलब इसके बाद वो बनेगा, उसके बाद वो बनेगा, पदानुक्रम प्रणाली की शुरुआत हो गई थी। राजवंश अनुदान पद्धति की शुरुआत हो चुकी थी। ठीक है, राजवंश अनुदान देना, दान वान देना, ठीक है, इसकी शुरुआत हो चुकी थी। ये अलीगढ़ के विद्वान ने उन्होंने बताया, ये उन्होंने उसको अपने बोला है, ये चीज़ें वो बोली आपके बुक में मेंशन है, आप वहाँ से देख सकते हो। एक अगले विचारक आते हैं J F Richard. J F Richard ने कहा कि आर्थिक नीति जो थी उनकी सरल थी, अर्थनीति सरल थी। ठीक है, उनकी अर्थनीति क्या थी, सरल अर्थनीति थी। उसके बाद वो बोलते हैं एकीकृत प्रशासन व्यवस्था, अर्थनीति सरल थी, कृषि व्यवस्था का विकास हुआ। ठीक है, कृषि व्यवस्था का विकास हुआ। उन्होंने दो चीज़ पे फोकस करते हैं, राजतंत्र और प्रभु सत्ता के बारे में बोलते हैं कि भैया राजतंत्र था और प्रभु सत्ता का यहाँ पर बोलबाला देखने के लिए मिलता है। राजतंत्र व्यवस्था की शुरुआत हुई और प्रभु सत्ता। ठीक है, यहाँ पे एक और विचारक आ जाते हैं इरफान हबीब। इरफान हबीब ने कहा कि जब जब्त व्यवस्था की शुरुआत हुई, जो कृषि व्यवस्था के अंदर में जब्त व्यवस्था थी उसकी शुरुआत हुई। एकीकृत प्रशासन व्यवस्था था, एक के कंट्रोल में सारा प्रशासन था, एकीकृत प्रशासन व्यवस्था की शुरुआत हुई। फसल के लिए राजस्व निश्चित दर थी। ठीक है, टैक्स टैक्स था कि इस इस फसल के लिए आपको इतना टैक्स देना है, इसका एक निश्चित दर तय किया हुआ था। ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, भारत भारतीय शिक्षा, नोवा क्वेश्चन, भारतीय शिक्षा व्यवस्था के औपनिवेशिक शासन पर प्रभावों का विवेचना कीजिए। अब देखो भारत के अंदर में क्या था कि नॉर्मल हिंदी या फिर जो भी अलग अलग स्थानीय भाषा थे उसको लोग पढ़ते थे, बोलते थे। ठीक है, उसी के ऊपर में हमारी सारी ग्रंथ भी थी ऑलमोस्ट। तो अंग्रेज आए तो उनको अंग्रेज़ों को डील में दिक्कत हो रही थी क्योंकि वो अंग्रेजी बोलते थे और हमें हिंदी बोलते थे, हम सब नॉर्मल हिंदी भाषी लोग थे या फिर जो भी जहाँ पे जो लोकल लैंग्वेज थी वो बोली जाती थी। अब अंग्रेज़ों को दिक्कत हो रहा था तो उसके कारण से क्या हुआ, अंग्रेज़ों ने क्या किया, अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार बढ़ाया। ठीक है, अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार बढ़ाया। अब उसे क्या हुआ कि अगर आपने अंग्रेजी सिखा दिया लोगों को तो आप उनको अपने यहाँ पे काम पे रख सकते हो। ठीक है, ये ठीक है, नौकरियाँ नौकरियाँ निकाली गई लोगों को। ठीक है, लालच दिया गया। ठीक है, दान दिए गए जिससे लोग आए।
दान देने का मतलब क्या था कि भैया अगर कोई बंदा है वो अंग्रेजों से नफरत करता है कि अंग्रेज क्या कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, पर अगर वो उसको दान दे रहे हैं कि भैया मैं तुम्हारा घर चलाऊंगा तो आएंगे। अंग्रेजों ने कानून व्यवस्था बनाया तो कानून इस तरह से बनाया कि अपने लिए लचीलापन था, दूसरों के लिए कठोर था। तो लचीलापन की ओर सारे लोगों का झुकाव थोड़ा ज़्यादा होने लगा। तो इस तरह से चीज़ें की जाने लगी जो भारतीय शिक्षा व्यवस्था की बात करता है। ठीक है, नए नए कॉलेज की शुरुआत की जाने लगी, जो भी भारत के अंदर में कुरीतियाँ थी उसको उसके ऊपर पाबंदी लगाने की शुरुआत की जाने लगी। तो ये सारा यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों यहाँ पे। ठीक है, समझ में आता है। अगले हम क्वेश्चन के पेपर की ओर बढ़ते हैं। पेज नंबर सात, क्वेश्चन पेपर दिसंबर 2017 का। ठीक है, दिसंबर 2017 का इसके अंदर में भी क्वेश्चन हैं आपके, फटाफट हम इसको सॉल्व करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन आ जाता है तमिलकम, प्रारंभिक ऐतिहासिक काल में तमिलकम में राजनीतिक व्यवस्था का स्वरूप। तमिलकम मतलब क्या होता है, तमिल का मुखिया तंत्र एक तरह का। ठीक है, मुखिया तंत्र व्यवस्था की शुरुआत करता है। जैसे कबीले हुआ करते थे, कबीले के अंदर में सरदार, तो वही धीरे धीरे करके ना तमिलकम मुखिया तंत्र की शुरुआत वहाँ पे हो जाते हैं, हो जाती है। तो यहाँ पे तमिलकम मुखिया तंत्र के बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है, तो साहित्यिक आधार पर। ठीक है, साहित्यिक आधार पर। ठीक है, मुखिया तंत्र की संरचना यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। तमिलकम व्यवस्था में, राजनीतिक व्यवस्था में मुखिया तंत्र की संरचना हमें देखने के लिए मिलती है। साहित्यिक परंपरा का जन्म होता है, साहित्यिक परंपरा का यहाँ पे जन्म हो जाता है। ठीक है, मुखिया तंत्र जो था वो दूसरी शताब्दी में अस्तित्व में आया। ठीक है, दूसरी शताब्दी से यहाँ पे अस्तित्व में आया मुखिया तंत्र। मुखिया तंत्र सामाजिक आर्थिक प्रक्रिया थी। ठीक है, मुखिया तंत्र किस पर डिपेंड करते थे, तो सामाजिक आर्थिक प्रक्रिया पे डिपेंड करता था। ठीक है, यहाँ पे आप बात करोगे लोहे का प्रयोग का यहाँ पे शुरुआत हो चुका था, लोहे का प्रयोग का शुरुआत हो चुका था। छोटे और बड़े समूह के बीच में आपस में बंटवारा होता था, सत्ता का बंटवारा यहाँ पे होने लगा। किल यहाँ पे तीन समूह उभर कर आते सामने, किलार, वैलीर और वेंतार। ठीक है, किलार जो था पहला किलार, किलार को कृषक तौर पे माना गया, खेतीहर बस्तियों में वो रहते थे। ठीक है, किलार को कृषक के तौर पे माना गया। वैलीर थे वो सत्ता भोगी के तौर पे देखे गए। और जो वेंतार थे वहाँ से तीन वंशों की शुरुआत होती है, चेल, चेर, पांड्यन और चोल वंश का। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये वाला पहला क्वेश्चन भी आपका फिनिश हो जाता है। हम दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत, उत्तर भारत में प्रारंभिक मध्यकालीन राजनीतिक व्यवस्थाओं पर टिप्पणी कीजिए। इसका क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ, आपको जाना कहाँ है, तो दिसंबर जून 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 2017 वाले क्वेश्चन पेपर में जाना है, वहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीन यही है। ठीक है, अब यहाँ पे तीसरा तीसरा क्वेश्चन है विजयनगर, विजयनगर की प्रमुख विशेषता क्या थी, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, जून 2016 के क्वेश्चन पेपर में जाना है। ठीक है, जून 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर फाइव यही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, मुगल साम्राज्य के पतन के बाद उभरी अठारहवीं शताब्दी की राजनीतिक व्यवस्थाओं की आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ठीक है, मतलब जब मुगल सत्ता का अंत हो गया तो उसके बाद किस तरह का राजनीतिक जो व्यवस्था था वो किस तरह का था, इसके बारे में बात करते हैं। तो नए नए राज्यों का उदय हुआ। रीज़न क्या था उदय होने का कि मुगल पहले क्या था, बड़ा सा राज्य था, उनके कंट्रोल में था और सारे राज्य उसके अधीन थे। पर जब मुगल सत्ता का पतन हुआ तो उसके बाद जो राजा थे वो सब अपने आप को क्या किए, स्वतंत्र घोषित करने लगे। नए राज्यों का उदय हुआ, राजाओं द्वारा स्वतंत्रता घोषित की जाने लगी, अंग्रेजी हुकूमत की शुरुआत हो गई, अंग्रेजी हुकूमत को खड़ा किया गया, ठीक है, नए कानून व्यवस्था की शुरुआत की गई, ठीक है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के अंदर में विद्रोह भी हुआ तो उसके बाद अंग्रेजों को ये पता चल गया कि भैया हमारी जो बेस है वो कमज़ोर है, ठीक है, सैन्य भर्ती की शुरुआत की जाने लगी, कानून व्यवस्था को बनाया जाने लगा, प्रणालिक व्यवस्था में बदलाव किया गया, तो इस तरह से चीज़ें की जाने लगी। क्योंकि अंग्रेजों को ये पता चल गया था कि भैया जो हमारा पूरा व्यवस्था है वो मजबूत नहीं है, आगे चल के हमें प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसके कारण से उन्होंने अपना इम्प्रूवमेंट, सुधार करने की शुरुआत कर दी और वही वहाँ से उनकी सत्ता में परिवर्तन का कारण बनता है। ठीक है, समझ में आता है। चौथा क्वेश्चन कंप्लीटेड, पांचवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अपने पांचवा क्वेश्चन आपका यहाँ पे आ जाता है औपनिवेशिक काल। ठीक है, औपनिवेशिक काल के अंदर में राजवाड़ों में प्रभु सत्ता के आधार आधार पर आधार विशेषताओं का विवेचना कीजिए। ठीक है, औपनिवेशिक काल में जो राजवाड़े हुआ करते थे उसके आधार पर। अब राजवाड़े के आप यहाँ पे क्या, जैसे आपको पता होगा, आपने कई बार बारहवीं में पढ़ा होगा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों को एक किया। ठीक है, तो पाँच सौ पैंसठ राजवाड़े मतलब क्या, पाँच सौ पैंसठ राज्य और वहाँ के राजा। ठीक है, अब यहाँ पे कह रहा है राजवाड़ों की प्रभुसत्ता के आधार पर विश्लेषण कीजिए। ठीक है, औपनिवेशिक काल में तो रियासतों की प्रशासनिक संरचनाएं, ठीक है, उनकी जो प्रशासनिक संरचनाएं थी वो अलग थी। ठीक है, उसके बेस पे वो राज करते थे। ठीक है, और राजशाही व्यवस्था था उनका। ठीक है, राजाओं की तरह रहने की व्यवस्था थी पूरी तरह से। ठीक है, और साम्राज्य का नियंत्रण के तरीके अलग थे। ये मेन तीन बिंदु होते हैं। और मैं आपको इस क्वेश्चन का जो सलाह दूंगा दोस्तों आपको कि एक बार आप इसको अपने आप सेल्फ पढ़िएगा, ठीक है, सेल्फ कीजिएगा, जिससे आपको बुक से थोड़ा सा पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पे उतने अच्छे से मैं बता नहीं पाऊंगा इस क्वेश्चन को। आप थोड़ा सा बुक से पढ़िएगा, आपके लिए एक क्वेश्चन रहेगा, आपके लिए वर्क फ्रॉम होम समझ लीजिए, आपको होमवर्क में करना है आपको ये। ठीक है, ये अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम, छठा क्वेश्चन। यहाँ पे छठा क्वेश्चन आता है पल्लव वंश के बारे में। ठीक है, पल्लव वंश के शासकों के बारे में आता है, भैया पल्लव वंश कौन थे, ठीक है, पल्लव शासकों के बारे में आता है। तो यहाँ पे पल्लव वंश की अगर हम बात करें तो धार्मिक धर्म महाधिराज, ठीक है, धर्म महाधिराज और धर्म महामात्र के तौर पर इनकी उपाधि राजा जो थे वो ग्रहण करते थे। उनको क्या कहा जाता था, धर्म महाधिराज, ठीक है, धर्म महामान मात्र, ठीक है। सर्वोच्च अधिकारी जो होता था वो राजा होता था। ठीक है, मेन अधिकारी क्या उनके तौर पे क्या होता था, राजा को माना जाता था।
उत्पत्ति देवी देवताओं से मानी जाती थी कि भैया राजा की उत्पत्ति कैसे हुई है, वो देवी देवताओं के समान है, अतुल्य है, ठीक है। पल्लवकालीन अधिकारी जो प्रमुख अधिकारी जो होते थे, पल्लवकालीन अधिकारी प्रमुख अधिकारियों की नियुक्ति होती थी, ठीक है, जिसके अंदर में सेनापति, ग्राम भोजक, आमत्य और भी बहुत सारे अधिकारी होते थे, ठीक है। प्रांतीय व्यवस्था की शुरुआत की जाने लगी। प्रांतीय व्यवस्था क्या होता था, जो राज्य का विभाजन करना, जो मैं कई बार इस वीडियो के अंदर में बताया आपको, तो प्रांतीय व्यवस्था की शुरुआत किया जाने लगा। ग्राम व्यवस्था, ग्राम व्यवस्था के अंदर में समूह, पंचायत, इन सब चीज़ों की शुरुआत की जाने लगी, ठीक है। ग्राम व्यवस्था के अंदर में ही क्या होता था कि किसी भी न्यायिक प्रक्रिया को सुलझाया जा सकता था, देखा जाता था, ठीक है, और वहीं पे फैसला किया जाता था, तो ग्राम व्यवस्था की शुरुआत की जाने लगी। साथ साथ में दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कर प्रणाली, ठीक है, कर प्रणाली लागू किया जाने लगा, ठीक है, जिसमें ब्राह्मणों को बाहर रखा गया कर प्रणाली के अंदर में, जिससे उनका ये मानना था कि ब्राह्मण सब टैक्स नहीं देंगे, ठीक है, क्योंकि वो शिक्षा दे रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं, उनके पास अपना चीज़ें नहीं है, ठीक है, तो टैक्स से उनको फ्री रखा गया, टैक्स फ्री रखा गया ब्राह्मणों के लिए, ठीक है। सेना का निर्माण किया जाने लगा, ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ें देखने के लिए मिल जाती है आपको पल्लव शासकों के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। अगला हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्राचीन भारत के विधि के स्रोतों तथा विधि के वर्गीकरण का टिप्पणी कीजिए। अभी विधि वाला क्वेश्चन मैंने करवाया था, जिसमें 18 मैंने नागरिक और आपराधिक वाला बताया था मैंने, तो वो वाला क्वेश्चन यहाँ पे सेम रिपीट होने वाला है दोस्तों, आप इसको कर सकते हो। ये आपको कहाँ मिल जाएगा, तो दिसंबर 2016 का जो क्वेश्चन पेपर है उसके अंदर में आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर में ये मिल जाएगा, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, आठवां क्वेश्चन, दिल्ली सल्तनत की प्रशासनिक तथा संस्थागत संरचनाओं का विश्लेषण कीजिए, ठीक है, जो दिल्ली सल्तनत, इसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है। तो यहाँ पे दिल्ली सल्तनत की अगर हम बात करें तो अरबी फारसी पद्धति पर आधारित थी, ठीक है, अरबी फारसी पद्धति पर आधारित थी। रीज़न क्या था कि वो आए थे अरब से, फारस से, तो वो सारी अरबी और फारसी पद्धति पर उनकी शासन व्यवस्था आधारित थी। प्रशासन व्यवस्था का जो मेन केंद्र था वो केंद्र में था, मतलब प्रशासन का जो केंद्र बिंदु था वो केंद्र था, ठीक है, राजा था, राजा को माना जाता था केंद्र के तौर पर प्रशासन का, कि अगर राजा को कुछ हो गया तो सब कुछ खत्म, ठीक है, तो राजा को केंद्र बिंदु के तौर पे देखा गया प्रशासन व्यवस्था का। सुल्तान खुदा के नाम पर, खुदा के नाम पर शासन करता था, ठीक है, राजा कहता था कि भैया अगर कोई भी रूल लागू किया ना तो वो कहता था कि भैया अल्लाह ने बोला है, या फिर ये भगवान की मर्जी यही है, ठीक है, इस भगवान ने, उस भगवान ने, इस गॉड ने, उसने बोला है, ये भगवान के नाम पर शासन करता था, ठीक है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कि मुस्लिम शासक पद्धति के अंदर में कुरान पर आधारित थी। जो मुस्लिम शासक पद्धति थी वो किस पर आधारित थी, कुरान पर। इनकी पवित्र पुस्तक है कुरान इस्लाम धर्म के अंदर में, तो कुरान के ऊपर में इनकी पूरी शासन व्यवस्था आधारित थी, ठीक है। पैगंबर के बाद में खलीफा सर्वोच्च व्यक्ति के तौर पे जाने गए, जो खलीफा हुआ करते थे, ठीक है, खलीफा को सर्वोच्च व्यक्ति के तौर पे माना गया।
प्रशासनिक अधिकारी की नियुक्ति की जाने लगी, ठीक है, अलग अलग प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति किया जाने लगा, ठीक है। प्रांतीय प्रशासनों की शुरुआत हुई। प्रांतीय प्रशासन मतलब यही कि एक राज्य को बांट देना कई टुकड़ों के अंदर में, तो प्रांतीय प्रशासन के अधिकार अधिकारियों की शुरुआत हुई, प्रांतीय प्रशासन की शुरुआत हुई, प्रांतीय अधिकारियों की शुरुआत हुई। दो अलग अलग चीज़ें हैं। एक में प्रांतीय प्रशासन में क्या हुआ कि राज्य को बांट देना और प्रांतीय अधिकारी मतलब उन राज्यों के अंदर में उन लोगों को नियुक्त करना, ठीक है। सैन्य संगठन की शुरुआत हुई, अलग अलग तरह के सैन्य संगठन बनाए जाने लगे। न्याय व्यवस्था की शुरुआत हुई। न्याय व्यवस्था नॉर्मली इनके कुरान के बेस पे ही होता था, ठीक है। एक तरह से जो भी कुरान के अंदर में बताया गया था कि ये गलत है तो वो गलत है तो वो गलत है, ठीक है। इस तरह से इनकी व्यवस्था की शुरुआत हुई। भले आप सही हो पर वहाँ पर अगर लिखा है गलत है तो गलत है, ठीक है। इस तरह से व्यवस्था चलता है दोस्तों, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जून का हम दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन नंबर सॉल्व करते हैं दोस्तों। यहाँ पे पहला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों सातवाहन वंश के बारे में। सातवाहन वंश के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ। सातवाहन वंश का उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है। आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, दिसंबर 2016 का क्वेश्चन पेपर में से आप कर सकते हो क्वेश्चन नंबर एक। मध्यकालीन भारत के अंदर की ओर संक्रमण, मध्यकालीन भारत के अंदर में जो संक्रमण हुआ उसको लेकर, ठीक है। संक्रमण मतलब ये नहीं कि बीमारी फैल गई, संक्रमण मतलब ये कि किस तरह से वो भारत की ओर आए, मध्यकालीन भारत के अंदर में किस तरह से जो व्याख्या था वो किस तरह से हुआ, चेंजेस कैसे हुआ, परिवर्तन कैसे हुआ, टाइम पीरियड में चेंजेस कैसे हुआ, इसको लेकर क्वेश्चन है, ठीक है। जैसे मान लो आप पहले छोटे थे, आप बड़े हो गए, ठीक है, तो परिवर्तन के काल को पूछ रहा है, संक्रमण को पूछ रहा है कि किस तरह से चेंजेस हुआ, ये नहीं कि बीमारी फैल गई, कोरोना वायरस और ओमिक्रोन आ गया, ऐसा नहीं, ठीक है। कहीं गलत मत समझ लेना आप। इसका आपको आंसर मिल जाएगा दिसंबर 2016 वाले जो क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व करवाया है उसके अंदर में क्वेश्चन नंबर दो में, ठीक है। तीसरा यहाँ पे क्वेश्चन बनता है दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहमनी राज्य का। बहमनी बहमनी राज्य के आधार संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। बहमनी राज्य के ऊपर में संक्षिप्त टिप्पणी। बहमनी राज्य की अगर बात करोगे तो मुस्लिम साम्राज्य के तौर पे जाना गया, ठीक है, मुस्लिम साम्राज्य के तौर पे बहमनी साम्राज्य जाना गया, ठीक है। विस्तार इसका दक्षिण भारत के दक्खन में हुआ था, ठीक है। दक्षिण भारत के दक्खन के अंदर में, दक्खन के अंदर में इसका विस्तार हुआ। इसकी स्थापना की अगर बात करोगे तो तेरह सौ सैंतालीस के अंदर में, तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी के अंदर में तुर्की गवर्नर अलाउद्दीन हसन बहनी के द्वारा, बहन के द्वारा शुरुआत किया गया था, ठीक है, बहन के द्वारा शुरुआत किया गया था। तेरह सौ सैंतालीस के अंदर में बहनी साम्राज्य की शुरुआत स्थापना की गई किसके द्वारा, तो तुर्की गवर्नर, तुर्क का व्यक्ति था जिसको गवर्नर के तौर पर नियुक्त किया गया था तुर्क सरकार के द्वारा। सरकार मतलब ये नहीं जो अभी करंट गवर्नमेंट, ये नहीं, उस समय के जो राजा होते थे उनको उनके द्वारा तुर्क गवर्नर के तौर पर भारत के अंदर में भेजा गया था। जिसके बाद इन्होंने दक्कन के अंदर में पूरी व्यवस्था अपनी शुरुआत करी। उसका नाम था अलाउद्दीन हसन बहन, ठीक है, हसन बहन, और उसी के नाम पे बहनी साम्राज्य का शुरुआत हो गया था, ठीक है, समझ में आता है। आगे हम बात करें तो 1425 ईस्वी में बहनी साम्राज्य की जो राजधानी थी गुलबर्ग को बनाया गया था, ठीक है, गुलबर्ग को बनाया बनाया गया और ये पूरा इस तरह से रूल करता है, अपना पूरा चलाता है, ठीक है। अगला हम चौथे क्वेश्चन की ओर देखते हैं दोस्तों। तो चौथा क्वेश्चन आ जाता है, भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शक्ति का प्रयोग में लाए जाने वाले नियंत्रण के तरीके। भारत के मतलब जो भारत में जो ब्रिटिश था उसने किस तरह से अपने प्रयोग में लाया और अपने शक्ति का किस तरह से प्रयोग किया, किस तरह से अपने लोगों जो भारत के लोगों तो उनको नियंत्रण में लाया, वहाँ के राजा को किस तरह से नियंत्रण में लाया। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूँ जून 2017 वाला क्वेश्चन के अंदर में, क्वेश्चन नंबर पाँच, ठीक है। आपको क्वेश्चन नंबर पाँच में जाना है, जून 2017 के क्वेश्चन पेपर में आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अगला हम बढ़ते हैं क्वेश्चन पेपर की ओर। छठा क्वेश्चन हम यहाँ पे बात करें, ठीक है, पल पल्लवों के प्रशासनिक संस्थाओं और संरचनाओं के ऊपर में टिप्पणी, ठीक है। तो यहाँ पे जून 2017 का क्वेश्चन नंबर छः में आपको इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। दिल्ली सल्तनत की अगर बात करें इस वाले क्वेश्चन पेपर का, इस क्वेश्चन का दिल्ली सल्तनत के अधीन केंद्रीय प्रशासन के विश्लेषण, ठीक है, तो इसका आपको क्वेश्चन नंबर पाँच में आंसर मिल जाएगा 2016 के क्वेश्चन पेपर दिसंबर में, ठीक है। अगला हम क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। जो क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ तो उसको करवा कर टाइम वेस्ट करने जैसा ही होगा, क्योंकि ऑलमोस्ट आपके दो घंटे कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। दो घंटे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं अगर आप पढ़ भी रहोगे ना, दो घंटे अगर पूरा प्रॉपर टाइम देते हो तो अगर मजबूरी में ही दे सकते हो, प्रॉपर टाइम देना बंद भी मतलब बहुत मुश्किल हो जाता है, मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है प्रॉपर टाइम देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन 2018 दिसंबर का आ जाता है, जिसके अंदर में कुषाण राज्य के ऊपर में पहला क्वेश्चन बनता है कि कुषाण राज्य के स्वरूप की विवेचना कीजिए। अब इसको हम पढ़ते हैं क्योंकि ये वाला हमने करा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे कुषाण राज्य की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो कुषाण मुद्रा की शुरुआत हुई, कुषाण मुद्रा की शुरुआत हुई। यहाँ पे दूसरा पॉइंट आ जाएगा, भौगोलिक स्तर पर फैलाव हुआ। तीसरा क्वेश्चन आ जाएगा, राजनीतिक संगठन एकीकृत नहीं था। एकीकृत मतलब राजा के कंट्रोल में पूरा राजनीतिक संगठन नहीं था, ठीक है। कि एकीकृत का मतलब ये भी जाता है कि एक हेड होना, ठीक है, उसके नीचे में चार, फिर उसके नीचे में चार, उसके नीचे में चार, इस तरह से जो भी बताया था मैंने वो एकीकृत व्यवस्था। तो एकीकृत व्यवस्था नहीं थी। महाराजा धीराज देवपुत्र की उपाधियां राजाओं को दी जाती थी। देवपुत्र मतलब देवों के पुत्र हैं वो महाराजा धीराज हैं, इसकी उपाधियां दी जाने की प्रचलन था। विस्तारवादी नीति थी, साम्राज्य विस्तार का उन्होंने जोर दिया, विस्तारवादी उनकी नीति थी, ठीक है। सैन्य शक्ति विस्तार किया उन्होंने, सबसे ज़्यादा सैन्य शक्ति विस्तार किया उन्होंने, अलग अलग तरह से भर्ती किया, अलग अलग समुदाय के लोगों को भर्ती किया, ठीक है। सोने के सिक्के का प्रचलन यहाँ पे शुरुआत होता है, सोने के सिक्के, सोने के सिक्कों का प्रचलन यहाँ पे शुरुआत हो जाता है। कनिष्क सबसे शक्तिशाली राजाओं के तौर पे कुषाण साम्राज्य में जाना गया और वो बौद्ध धर्म का संरक्षक के तौर पे जाना गया। बौद्ध धर्म का बहुत ज़्यादा उन्होंने विस्तार किया, संरक्षक के तौर पे कनिष्क को माना गया। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन खत्म होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो राजपूतों के अधीन राज्य की संरचना, ठीक है, जो राजपूत हुआ करते थे, मैं भी एक राजपूत हूँ, ठीक है, बट अब राजपूत सिर्फ नाम वाले बच गए हैं, पहले वाले राजपूत राजा हुआ करते थे, अब वाले नाम वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाता है आपका क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो, प्रारंभिक मध्यकाल में राजपूतों के अधीन राज्य संरचना के उद्भव तथा विकास की प्रक्रिया का विश्लेषण कीजिए। ठीक है, किस तरह से राजपूतों के अधीन में जो राज्य था उसकी संरचना किस प्रकार की थी उसको लेकर बात करते हैं। तो यहाँ पे राजस्थान के अंदर में राजपूत शासकों का उदय हुआ, ये माना जाता है। सबसे ज़्यादा जो राजपूत शासक हुए राजस्थान से ही आए। ठीक है, नए नए शासकों की उत्पत्ति हुई। ठीक है, शासक के शक्तिशाली वर्ग का उभरता चला गया। दो सेकंड दोस्तों, एक बार मैं रफ कर लेता हूँ फिर आपको मैं समझाता हूँ। अभी तक हमने 50% ऑलमोस्ट सॉल्व कर लिया अपने क्वेश्चन पेपर का, अब हमारा 50% बाकी है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन का। तो सेकंड क्वेश्चन में आ जाता है सबसे पहले राजस्थान के साइड में राजपूतों का उदय। ठीक है, राजपूत वंश के अंदर में टोटल 36 गोत्र थे। ठीक है, 36 गोत्र के आधार पर उनकी शुरुआत हुई। ठीक है, 36 गोत्र कह लो या कुल कह लो। ठीक है, नए वंशों का उदय होना शुरू हुआ, नए नए वंशों का, राजपूतों में नए नए वंशों का उदय होना शुरू हुआ। गुज्जर, प्रतिहार, ये सारे राजपूत वंशों में ही आए। ठीक है, राज्य पद्धति का विकास हुआ। ठीक है, राज्य की पद्धति का जो था वो विकास होता चला गया। राजपूत शासक वर्ग शक्तिशाली वर्ग के तौर पे जाने जाने लगे। ठीक है, शक्तिशाली वर्ग के तौर पर राजपूत शासकों का उदय हुआ। ठीक है, पूर्वज जो उनके थे महा, जैसे इनके पूर्वजों के तौर पे महाराजा कर्ण, जो महाभारत के अंदर में कर्ण थे ना, कुंती पुत्र कर्ण, सूर्यपुत्र कर्ण, ठीक है, तो महाराजा कर्ण, लक्ष्मण, इंद्र, विष्णु, सूर्यवंशु और इच्छा इक्ष्वाकु वंश के थे। ठीक है, तो इनके बेसिस पे माना जाने लगा कि राजपूत जो हैं उनके वंशज हैं। ठीक है, मतलब उनके ही कुल से आ रहे हैं, मिल जुड़ते हुए आ रहे हैं, चाहे आप सूर्यवंशी कुल से हो चाहे इक्ष्वाकु कुल से हो। जैसे मैं खुद सूर्यवंशी कुल से हमारे, जैसे मैं अपने पापा से पूछता हूँ, हमारी शादी के लिए नॉर्मली क्या होता है कि हिंदू धर्म के अंदर में कुल वंश गोत्र जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो कुछ समय पहले मैंने ऐसी रैंडमली पूछ लिया कि हम हमारा कुल वंश क्या है, तो मेरा जो कुल गोत्र है, वंश है, ठीक है, वो सूर्यवंशी पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे सूर्यवंशी पड़ता है, तो रीज़न ही यहाँ पे आ जाता है कि ये बताने का कि जो राजपूत थे उनको यहाँ पे बताया गया कि अलग अलग उनके जो वंश थे वो पूर्वज थे और उसको ग्रंथों में हमें देखने के लिए मिल जाता है, चाहे महाराजा कर्ण के बारे में बात करो, चाहे लक्ष्मण की बात करो, ठीक है, राम लक्ष्मण लक्ष्मण की बात करो, ठीक है, इंद्र की बात करो, विष्णु की बात करो, ये सारे कहते हैं देव थे और उनको राजपूतों में जन्म हुआ इनका, ठीक है, सूर्यवंशी थे, इक्ष्वाकु वंश के थे, तो इस तरह से यहाँ पे बात की जाती है, ठीक है। भूमि वितरण की शुरुआत हो जाती है राजपूतों के अंदर में, भूमि वितरण का यहाँ पे भूमि वितरण चलता है। राजपूतों का अर्थ होता है राजा का पुत्र, ठीक है, राजा का पुत्र, जबकि हमारे साथ ऐसा नहीं है दोस्तों, ठीक है। धार्मिक अनुदान की शुरुआत हो जाती है, धार्मिक धार्मिक आधार पर अनुदान दिया जाना, ठीक है। धार्मिक आधार पर अनुदान का मतलब क्या हो जाता है कि भैया मैंने कोई यज्ञ किया और मुझे क्या करना है, दान करना है, भूमि दान करना है, कपड़ा दान करना है, तो मैं दे सकता हूँ। तो धार्मिक आधार पर अनुदानों की शुरुआत किया गया, ठीक है। यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन की आप बात करोगे तो तीसरा क्वेश्चन आता है मुगलों के अधीन राज्य के स्वरूप के विषय में विभिन्न स्रोतों, विभिन्न मतों का विश्लेषण। तो ये वाला क्वेश्चन मैं करवाया हुआ है 2017 का क्वेश्चन पेपर जून के अंदर में, 2017 का क्वेश्चन पेपर के अंदर में आपको क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आ जाता है आ, मुगल, अगला क्वेश्चन सॉरी मुगल कह रहा हूँ, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में राजनीतिक व्यवस्था, अठारहवीं शताब्दी के अंदर में राजनीतिक व्यवस्था के अंतर्गत निरंतरता, ठीक है, निरंतरता तथा परिवर्तन के बिंदुओं को व्याख्या कीजिए। निरंतरता और परिवर्तन के बिंदु जो थे उनकी व्याख्या करनी है हमें। तो किस तरह से ये इसके अंदर आता है क्वेश्चन, तो इसका छोटा सा ही आंसर है, फटाफट हम करते हैं। तो यहाँ पे मनसबदार और राजनीतिक प्रभुत्व हो गया। मनसब जो दार थे, मनसबदार व्यवस्था की शुरुआत हो रखी थी, ठीक है, उनका खुद का प्रभुत्व देखने के लिए मिलता है यहाँ पर, ठीक है। दूसरा कुलीन वर्गों पर निर्भर, ठीक है, कुलीन वर्गों पर निर्भरता बढ़ती बढ़ने लगी। जो अठारहवीं शताब्दी की राजनीतिक व्यवस्था था उसका मैं बताऊं तो मनसबदारों की राजनीतिक प्रभुत्व हुआ, जो मतलब जैसे ही अठारहवीं शताब्दी के अंदर में मुगल वंश का पतन होता है, अठारहवीं शताब्दी में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है, शासन व्यवस्था कमजोर पड़ता है, तो जो वहाँ पे जो मनसबदार थे या फिर जो सामंत थे वो अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लगे, ठीक है, अपना खुद का प्रभुत्व स्थापित करने लगे, ठीक है, खुद के एक राजनीतिक व्यवस्था स्थापित करने लगे। कुलीन वर्गों पर निर्भरता खत्म होने लगी, ठीक है, और राजस्व का जो अनुदान, जो मतलब टैक्स पेयर थे, टैक्स देते थे, वो कम करने लगे वो सारे, ठीक है। स्थानीय विद्रोह, अलग अलग जो लोग थे स्थानीय विद्रोह भड़कने लगी, ठीक है, लगानों में कटौती की जाने लगी, जो लोग जो लगान देते थे, जो टैक्स पे करते थे, उन्होंने कटौती करना शुरू कर दिया। नए वर्गों का उदय हुआ, नए नए राजा, नए नए वर्गों का उदय होना शुरू हो गया, ठीक है। और नए क्षेत्रों पर कृषि अधिशेष होना शुरू हुआ, नए नए कृषि अधिशेष मतलब जो राजा के अंडर में जमीन थी ज़्यादा, राजा खेती के लिए पूरा यूज़ नहीं करता था, तो उसका भी उपयोग किया जाने लगा। नए नौकरशाही ढांचा लागू किया जाने लगा, जो नौकरशाही ढांचा था उसको लागू किया जाने लगा। राज्य राज्य के एक रूपता व्यवहार मतलब थी, राज्य व्यवस्था का एक रूप व्यवस्था थी, राज्य व्यवस्था क्या थी, एक रूप व्यवस्था थी, इसके बारे में बात की जाने लगी। तो यहाँ पे चौथा क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो जाता है। वो हम आगे बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की ओर, ठीक है।
छठा क्वेश्चन आ जाता है पल्लव वंश के बारे में, इसको मैं करवा चुका हूँ अभी जस्ट थोड़ी देर पहले, ठीक है, थोड़ी देर पहले मतलब पीछे की वीडियोस में भी मैंने कराया है। 2017 का क्वेश्चन पेपर आपको उठाना है, ठीक है, जून 2017 का क्वेश्चन पेपर के अंदर में, दिसंबर 2017 के क्वेश्चन पेपर के अंदर में क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर में आपको ये पल्लव वंश के बारे में मिल जाएगा। अगला यहाँ पे आ जाता है सैद्धांतिक, आठवां क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। शासन के अधीन संवैधानिक और संरचना का उद्भव हुआ, इसका क्वेश्चन जो है आपका, आप बात करोगे औपनिवेशिक शासन के अधीन सैद्धांतिक संरचना का उद्भव। सैद्धांतिक संरचना मतलब क्या, अब जो उपनिवेशवाद कायम था, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के बाद क्या होता है, दो सेकंड दोस्तों <clears throat> देखो आठवां क्वेश्चन, औपनिवेशिक शासन के अधीन सैद्धांतिक संरचना का उद्भव। अब अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह होता है, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पहली क्रांति के तौर पर माना गया, ठीक है भैया, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, जिसके बाद क्या होता है कि जो मुगल, वो मुगल थी वो सत्ता का पतन हो जाता है, मुगल सत्ता का पतन हुआ। साथ साथ में अंग्रेजी जो हुकूमत होती है पूरी तरह से हिल जाती है। हिलने का मतलब क्या होता है कि उनको अंदाज़ा नहीं था कि इतनी बड़े लेवल पे इतना बड़ा विद्रोह हमारे नाकों नीचे कर सकते हैं, ये उनको यकीन नहीं था, ठीक है। तो वो विद्रोह से पूरी जो अंग्रेजी हुकूमत थी वो हिल जाती है, ठीक है, वो एकदम डर जाती है, ठीक है। उन्होंने क्या कर दिया, उसको लिए ना नए कानून व्यवस्था लागू किए, ठीक है। जो पूरा कंपनी थी, कंपनी को वापस इंग्लैंड बुला लिया गया, ठीक है। सारा जो राज्य था किसके हाथ में दे दिया गया, क्वीन के हाथ में चला गया, ठीक है। और नए कानून व्यवस्था लागू किए गए, जो कानून व्यवस्था लागू किए, नए नियम, नए, नए प्रशासनिक व्यवस्था को लागू किया गया, ठीक है। सब कुछ जो लीड था अब किसके द्वारा किया जा रहा था, क्वीन के द्वारा किया जा रहा था, ठीक है। सैन्य भर्ती किया जाने लगा, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद क्या देखा गया कि हमारे सैनिक कम पड़ गए, ठीक है। और जब तक हमारे दूसरे सैनिक आए जब तक हमारा बहुत नुकसान हो चुका था, तो नए सैन्य भर्ती किया जाने लगा, ठीक है। नए अधिकारियों की नियुक्ति की जाने लगी, नौकरशाही व्यवस्था को पूरी तरह से लागू किया जाने लगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें हुई। शिक्षा व्यवस्था के ऊपर में भी जोर दिया जाने लगा, जिससे वो उनको खुद ही हमें हमें ही इंग्लिश सिखाकर हमें ही नौकर नौ, नौकरी पर रखा जाने लगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए हमें मिल जाती है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन ये खत्म हो जाता है दोस्तों। अगले हम बात आगे हम बात करें तो जून 2019 का क्वेश्चन पेपर की हम बात करेंगे, ठीक है, जून 2019। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सभी बच्चों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं आ रहा होगा, बट अगर कहीं पे कोई दिक्कत आ रहा हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। मैं ट्राई करूँगा आप सभी बच्चों का आंसर देने का। और जो भी स्टूडेंट्स है अगर वो हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप कमेंट करके जुड़ सकते हो, ठीक है। और आपको अगर बुक चाहिए, किस तरह की बुक चाहिए, आप बुक लेने की सोच रहे हो MA History का, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में कई सारे सजेशंस हैं आपकी बुक को लेकर रिगार्डिंग, क्योंकि अक्सर क्या होता है हम गलत बुक खरीद लेते हैं, बाद में हमें दिक्कत होता है कि सर आप तो उस बुक से पढ़ा रहे थे, हम इस बुक से पढ़ रहे थे। तो आप बुक भी खरीदना चाहो तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाकर वहाँ से बुक के लिए देख सकते हो, ठीक है। तो आपके लिए बहुत बेनिफिट है, ठीक है, आप वो कर चीज़ें कर सकते हो। चलिए हम वापस से आते हैं क्वेश्चन पेपर पे। पहला क्वेश्चन पेपर आ जाता है, यहाँ पे पहला क्वेश्चन आ जाता है तमिलकम, तमिलकम राज्य व्यवस्था को लेकर, ठीक है। तमिलकम राज्य व्यवस्था कैसा था, तो इसको मैंने सॉल्व करवा रखा हूँ। दिसंबर दो हज़ार, दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन पेपर आप उठाइए, 2017 का क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है। अब यहाँ पे भू क्षेत्रीय राज्य व्यवस्था, इसको तो हमने किया था, आपको याद होना चाहिए। तो इसको हमने किया था जून 2017 के अंदर में, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तीसरा क्वेश्चन आता है प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच वाला, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनता है कि प्रायद्वीपीय भारत में आठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में स्थानीय स्तर पर राजनीतिक संगठन के आरंभिक मध्यकालीन राज्य व्यवस्था की भूमिका, ठीक है। तो यहाँ पे राजवंशीय प्रशासनिक तंत्र का उदय हुआ, ठीक है, राजवंशीय प्रशासनिक तंत्र का उदय हुआ, निरंकुश सत्ता का शुरुआत हुआ, मुखियाओं और प्रशासनिक व्यवस्था की शुरुआत हुई, ठीक है। और मुखिया और पुलिस, मुखिया जो थे वो पुलिस का कार्य करते थे, मुखिया तंत्र जो था पूरे पुलिस का कार्य करता था। इस तरह से चीज़ों की शुरुआत यहाँ पे देखने के लिए मिलती है, ठीक है। आगे हम बात करें दोस्तों, अगला हम यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, ऐतिहासिक लेखन संबंधित बहस के संदर्भ में अठारहवीं ऐतिहासिक लेखन संबंधित बहस के संदर्भ में अठारहवीं सदी के राज्य व्यवस्था पर टिप्पणी कीजिए। इसको मैं करवा रखा हूँ, क्वेश्चन थोड़ा चेंज है बट आंसर बिल्कुल सेम आने वाला है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसका आंसर देख करने के लिए दिसंबर 2018 के क्वेश्चन पेपर पे जाना है, ठीक है। दिसंबर 2018 का जो क्वेश्चन पेपर है उसमें जाइए, क्वेश्चन नंबर आपका फोर यही मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ जाता है आपका छठा क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। मौर्य साम्राज्य का ये वाला करवा रखा हूँ, प्रशासनिक वाला, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसमें जून 2016 के क्वेश्चन पेपर में जाना है, क्वेश्चन नंबर नाइन मौर्य साम्राज्य का है। यहाँ पे दिल्ली सल्तनत का आ जाता है, दिल्ली सल्तनत के अंदर में केंद्रीय और प्रांतीय प्रशासन वाला, ठीक है। तो इसका आपको क्या करना है, तो जून 2018 के क्वेश्चन पेपर पे जाइए, क्वेश्चन नंबर सेवन यही है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन पेपर पे आते हैं, आठवां क्वेश्चन नंबर पे आते हैं। तो मुगल शासक के अंतर्गत में जागीर व्यवस्था के बारे में बात करता है, तो इसका भी मैंने करवाया हुआ है। तो आपको करना क्या है, तो जून 2018 के क्वेश्चन पेपर पे आना है और क्वेश्चन नंबर एट यही है, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह से यहाँ पे ये वाला खत्म होता है और हम अगले क्वेश्चन पेपर की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। ये जून 2020 का क्वेश्चन पेपर आ जाता है दोस्तों आपके सामने, ठीक है। 2020 के क्वेश्चन पेपर में आपका जो पहला क्वेश्चन बनता है बौद्ध सीमांकित राज्यों का बनता है, जो अभी मैंने पीछे भी बताया, ठीक है। तो बौद्ध सीमांकित राज्य का, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, तो जून 2019 के क्वेश्चन पेपर में जाना है, क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। राजपूतों वाला मैंने अभी राजपूतों वाला बताया, जहाँ पे अपना एग्जाम्पल दिया था मैंने आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, तो दिसंबर 2018 का क्वेश्चन पेपर खोलना है और क्वेश्चन नंबर दो यही मिलेगा आपको, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आता है मुगल मुगल संप्रभुत्ता के बारे में आ जाता है, ठीक है। तो इसका भी क्वेश्चन करवाया हुआ है मैंने, तो आपको करना क्या है, दिसंबर 2016 के क्वेश्चन पेपर में जाना है, क्वेश्चन नंबर नाइन यही मिलेगा, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है मौर्य राज्य की प्रकृति के बारे में, तो ये भी मैंने करवा रखा है आपको। तो मौर्य राज्य की प्रकृति आपको कहाँ मिलेगा, तो जून 2019 का क्वेश्चन पेपर खोलना है और क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है आपको यही मिलेगा, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम सातवां क्वेश्चन करते हैं, औपनिवेशिक राज्य की प्रकृति पर चर्चा कीजिए, ठीक है। औपनिवेशिक राज्य की प्रकृति किस प्रकार की थी, इसको क्वेश्चन को करवाया हुआ है आपको। क्वेश्चन नंबर एट जून 2016, ठीक है, जून 2016 के अंदर में क्वेश्चन नंबर एट आपका सेम। विजयनगर वाला जो शासक के अधीन नायक और नायक व्यवस्था क्या था, ठीक है, ये भी मैंने करवा रखा है। तो आपको क्वेश्चन नंबर एट जून 2017 के अंदर में आपको ये क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन पेपर की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पेपर जो आपका आएगा दिसंबर 2020 का क्वेश्चन पेपर है और ये लास्ट क्वेश्चन पेपर रहेगा दोस्तों हमारा। यहाँ पे पहला क्वेश्चन पेपर, पेपर हमारा बनता है सातवाहन राज्य का, ठीक है, सातवाहन राज्य का। इस क्वेश्चन को भी मैंने करवा रखा है, आप थोड़ा सा बस आपको पीछे जाकर देखना है, ठीक है। सातवाहन राज्य का ये क्वेश्चन पेपर आपका डन है पहले से ही, आपको मिलेगा इसका आंसर। अगर आपको आंसर चाहिए तो 2018 के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर आपका फर्स्ट है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन दिल्ली सल्तनत का केंद्रीय प्रांतीय वाला, ये भी मैंने पीछे भी बताया आपको पिछले वाले क्वेश्चन पेपर में। तो ये वाला क्वेश्चन पेपर आपको 2019 के क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन नंबर सात मिल जाएगा, ठीक है। आगे आप इसका अगर हम बात करें तो मुगलों मुगल मुगलों वाला जो क्वेश्चन है, मुगल राज्य की प्रकृति वाला, ठीक है, तीसरा क्वेश्चन, तो ये जून 2018 में आपको मिल जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18 के अंदर में क्वेश्चन नंबर तीन, ठीक है। उसके बाद में अगर आप बात करो दोस्तों 18 के अंदर में आपको क्वेश्चन नंबर तीन, यहाँ पे आ, थोड़ा सा हम नीचे ले लेते हैं पेज को पहले। ऑलमोस्ट जो आप कह सकते हो कि जितने भी क्वेश्चन है, जैसे आपका क्वेश्चन नंबर आठ हो गया, ठीक है, क्वेश्चन नंबर विजयनगर व नायक प्रणाली वाला, ये मैंने करवा रखा है, तो आपको नीचे जाना है, उसको देखना है वीडियो को शुरुआत में, तो आपको सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो खत्म हो चुका है आपका, ठीक है। यहाँ पे 2021-22 का क्वेश्चन पेपर नहीं है, रीज़न क्या है, लॉकडाउन था, लॉकडाउन के चीज़ों में थोड़ी सी गड़बड़ हुई है, तो क्वेश्चन पेपर नहीं अपलोड किए गए हैं और पेपर Exam नहीं हुआ था। तो 2020 तक का Exam हुआ है, तो 2020 तक का क्वेश्चन पेपर हमने सॉल्व किया, ठीक है, फाइव ईयर्स का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया।
आपका, मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगेगी, आपको समझ में आएगा। अगर कहीं पे भी किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम होती है, समझ में नहीं आता है, तो कमेंट करके पूछ सकता है, ठीक है, मैं आपका रिप्लाई दूंगा। और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हो। अगर आपको किसी तरह की बुक खरीदनी है, कोई भी बुक खरीदनी है, तो बहुत सारे बुक्स की डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप वहाँ पे जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक कर सकते हो, तो वहाँ से आप बुक खरीद सकते हो, ठीक है। और फ्रेंड्स लास्ट में आपको मैं ये बोलूँगा, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care. और उम्मीद करता हूँ आप सभी बच्चों का पढ़ाई लिखाई में मन लग रहा होगा और अच्छे से समझ में आ रहा होगा, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, जो मेहनत कर रहा हूँ, मैं समझा रहा हूँ, आपको समझ में आ रहा होगा। क्योंकि दो तीन घंटे नॉन स्टॉप बोलना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक, गले के लिए भी, सेहत के लिए भी, ठीक है, रात भर जगना पढ़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। और early in the morning almost मान लो मैं तीन बजे करीब में उठा हूँ, तीन बजे से बैठकर आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो और नॉन स्टॉप तीन घंटे की वीडियो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तीन बजे उठने का रीज़न क्या होता है, एक बार लास्ट मैंने पिछले वीडियो में बोला था कि मैं रात में वीडियो बना रहा हूँ, तो एक बच्चा पूछता है कि सर आप रात में वीडियो क्यों बना रहे हो। रीज़न क्या होता है कि यार गली में जब मैं वीडियो बनाना शुरुआत करता हूँ ना, जहाँ पे मेरा घर है, नॉर्मल ऐसा नहीं कि मेरे फादर बहुत बड़े रईस हैं, ठीक है, तो नॉर्मल सा घर है, तो हम जब बैठ के वीडियो बना रहे होते हैं पढ़ाने के लिए आपका, तो अक्सर वहाँ पे सब्जी वाले, दूध वाले, चाय वाले, अलग अलग घर वाले भी, मतलब सबको उसी समय काम याद आता है और सारे परेशान करने के लिए आ जाते हैं। तो आपका जो वीडियो बने अच्छा बने, आपको अच्छे से समझ में आए, डिस्टर्बेंस ना हो आपको, मुझे पढ़ाने में दिक्कत ना हो, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ कि अपने टाइम को थोड़ा सा मैनेज करने की कोशिश करता हूँ कि जिससे मैं आपको थोड़ा सा अपने आप को सह लूँ, वो ज़्यादा अच्छा है, पर आपको अच्छा दूँ, अच्छी क्वालिटी दूँ, उसके लिए मैं वर्क करता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप लाइक कीजिए वीडियो को, फटाफट शेयर कीजिए और अभी अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ठीक है। ऑलमोस्ट सात सौ से ज़्यादा वीडियो हमारे चैनल पर डली हुई है, ठीक है। बीए की भी वीडियो मिलेगी, कॉलेज की वीडियो मिलेगी, डीयू की वीडियो मिलेगी, IGNOU की वीडियो मिलेगी, हर तरह की वीडियोज़ हैं। अगर आपके पास वीडियो कोई और वीडियो भी चाहिए आपको तो कमेंट कीजिए, बताइए, मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा फ्रेंड्स। और अगर आपको व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना है, डिस्क्रिप्शन में कमेंट कीजिए, व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दूंगा मैं। Telegram ग्रुप से जुड़िए, वहाँ पे सारा क्वेश्चन पेपर मैं डाल दिया हूँ, तो वहाँ से क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा आपको। और friends thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.